आप कह रहे हैं भारत कितना गौरवशाली रहा है। भारत की खोज तो 1400 के आसपास ही हुई है, वास्को डी गामा ने करी है। आ, कुछ ही सेंचुरीज बाद तो हम गुलाम बन गए।
जब खोज ही नहीं हुई थी तो हम सोने की चिड़िया कैसे हुए?
ये क्या फर्क है India और भारत में?
इस देश में आपको सुनने के लिए लोग पहले आपका ओहदा देखते हैं।
हम अपनी किताबों में ये कहने लगे कि Akbar is the great but Maharana Pratap is not the great.
अब हमारे मर्जी पे है कि हम महाराणा प्रताप को पढ़ेंगे कि नहीं पढ़ेंगे। आप हमको बता नहीं सकते हैं कि हमने अपने ही लोगों का छूत होते देख लिया।
हम हॉकी हमारे माइंड से वाइप आउट हो गया और क्रिकेट हमारा जाने अनजाने हमारे दिलों में, हमारे दिमाग में एक नेशनल खेल बन गया।
जबकि सच बताऊं, हमें भारत माता की जय बोलने का ही कोई अधिकार नहीं है।
क्या आप ये कहना चाह रहे हैं हम आज भी गुलाम हैं, चाहे दिमागी तौर पर ही हो?
शक्तिमान सीरियल अगर आपने देखा होगा, जब शक्तिमान ऐसे ऐसे घूमता, देश में कम से कम सैकड़ों बच्चों की मृत्यु हुई है, वो छत के पास जाके और ऐसे ऐसे वो कपड़ा पहन के गोल गोल घूम जाते थे।
हमने ये पढ़ा है कि पाइथागोरस तो विदेशों की देन है, क्या ये सच है?
अगर आपने इसको पाइथागोरस थ्योरम ही लिखा है, ब्रैकेट में ये लिख के क्यों दे दे रहे हैं भाई कि इसको बौधायन प्रमेय भी कहा जाता है।
क्या आपको नहीं लगता कि रेप की खबरें आती है, जिस तरीके से उसको माता भगवान मानते हैं, लेकिन दूसरी तरफ हमारी ही सोसाइटी का कुछ सेगमेंट ऐसा है जो उसको शायद कुछ नहीं समझता,
भविष्य में भारत के सामने समस्याएं आई तो ढाई मोर्चे पे भारत को लड़ना पड़ेगा।
कि हम अपने देश से इस प्रकार कट गए कि हम उसकी महानता को ना देख पा रहे हैं, ना उसकी उसको महान बनाने की तरफ प्रयास भी करना चाहते हैं, हम मूव करना चाहते हैं, हम क्विट करना चाहते हैं। ये कब हुआ और क्यों हुआ? Hi there, this is C. Nitin Soni and welcome to this yet another podcast in the series of podcasts that I'm doing with some of the great guests. दोस्तों, आज का पॉडकास्ट खास है, स्पेशली तब जब आप एक भारतीय हैं और अगर आप भारत पर प्राउड फील करना चाहते हैं, वो जो प्राउडनेस है अगर आपकी कम हो गई है, आपको लगता है कि एवरीथिंग वेस्टर्न इज गुड, अगर आपको ये लगता है कि हर चीज जो विदेशी है, वो कल्चर, वो वो जिस तरीके से उनका रहना सहना है, उनका खाना पीना है, उनकी हर चीज भारत से बेटर है। क्यों? क्योंकि जब आप सड़कों पर उतरते हैं तो आपको दिखते हैं गड्ढे, आप जब लोगों से मिलते हैं तो आपको लड़ाई नजर आती है, आपको हिंदू मुस्लिम नजर आता है और आपको एक ऐसा डिससेटिस्फैक्शन रहता है कि शायद यार India is not the right place for me, मुझे शायद मूव करना है। और मजेदार बात यह कि हमारी पढ़ाई, हमारी एजुकेशन भी हमें India के बारे में, भारत के बारे में एजुकेट करने में पूरी तरीके से सक्षम नहीं हो पाई। हम खुद शायद अपने मूल्यों को, अपने कल्चर को भूलते जा रहे हैं। तो इन्हीं सब बातों पर चर्चा करने के लिए और फिर से आपको भारत पर गर्व महसूस कराने के लिए मैंने आज इनवाइट किया है एक खास मेहमान को। इनका नाम है बालेश स्वदेशी। जी हाँ, बालेश स्वदेशी। तो इन्हीं से जानेंगे कि ये बालेश स्वदेशी नाम का क्या रहस्य है, क्या महत्व है। और आज मैं गारंटी देता हूं, by the end of this podcast you will feel proud to say that you are an Indian. So are we ready? Let's jump into this. Balesh ji, स्वागत है आपका इस प्रोग्राम में।
नमस्ते, धन्यवाद, धन्यवाद आपका।
नमस्कार, कैसे हैं आप?
बिल्कुल ठीक हूँ।
बालेश स्वदेशी, मैं आ, ये सबसे पहले जानना चाहता हूं कि जनरली ये नाम सुनने को नहीं मिलता, तो ये बालेश स्वदेशी का क्या रहस्य है?
जी। नहीं मिलता है जी। जी जी जी। हुआ ऐसा कि मेरे पिताजी अ, हमारी घर परिवार के जो मूल्य रहे हैं उसमें हम लोग जातिवाद से बहुत दूर रहे हैं, क्योंकि पता ही है कि जातिवाद आज के समय में बहुत एक बड़ी समस्या बन के उभरी है भारत के सामने।
जी। हम्म।
तो हमारे पिताजी ने जातिवाद का कोई इनपुट ना रहे हमारे नाम में, इसलिए केवल हमारे बड़े भैया सोमेश, बालेश, खोजेश, हमारे भाइयों के नाम में कुछ आगे कम से कम नाम में हम लोगों के नहीं रहा है।
जी। जी।
तो उसके बाद नाम केवल बालेश नाम था।
जी।
बाद में क्या हुआ कि जब मैं थोड़ा-सा भारतीयता के बारे में अध्ययन किया, स्वदेशी सिद्धांत को पढ़ा, समझा और इसके बाद उसको अपनाया जीवन में, उसका लाभ प्राप्त किया, तो इसके बाद मुझे ये महसूस हुआ कि कहीं न कहीं इन चीज़ों को अन्य लोगों तक पहुँचा के और धीरे-धीरे लोगों को जागरूक किया जाए।
हम्म। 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 हम्म।
तो लोगों के लिए कौतूहल का विषय तभी बनेगा जब आप उसको जोड़ेंगे।
जी।
ऐसे अगर आप स्वदेशी शब्द को प्रचारित करेंगे तो लोग हो सकता है उतना ध्यान ना दें, लेकिन जब आप नाम में ही बालेश स्वदेशी जोड़ दिए तो लोग ऑटोमेटिक ये पूछते हैं हमसे कि भाई ये कैसा नाम है, ये किस जाति से संबंधित है।
जी। जी। जी।
लोग पूछते हैं कि किस जाति में आता है, तो फिर हमें वो समझाना पड़ता है कि भाई ये भारतीयता वाली जाति है, ये इसका संबंध केवल भारत माता के पुराने नैतिक मूल्यों से है, आर्थिक मूल्यों से है, राजनीतिक मूल्यों से है।
जी। जी।
समस्त मूल्य जो भारत में भारत कितना गौरवशाली रहा है, उस विचार को अपने अपने जीवन में अपनाना और पालन करना, प्रचार करना, इसीलिए नाम इसका बालेश स्वदेशी नाम का यही तात्पर्य रहा।
हम्म। <laughs> जी, वेरी वेरी नाइस। आप कह रहे हैं भारत कितना गौरवशाली रहा है, कहाँ गौरवशाली रहा? भारत की खोज तो 1400 के आसपास ही हुई है, वास्को डी गामा ने करी है, तो कौन से गौरव की हम बात कर रहे हैं?
बिल्कुल, लोग ऐसा कहते हैं।
और उसके कुछ ही सेंचुरीज बाद तो हम गुलाम बन गए। तो जिस गौरव भारत की आप बात कर रहे हैं ये कहाँ, क्योंकि खोज तो 1400 में हुई है।
जी, जी। हाँ, अगर आधुनिकता के हिसाब से देखा जाए तो आपका कहना बिल्कुल सही है।
जी।
लोग भी अगर हम किसी को बताएंगे तो सबसे पहला सवाल वो यही पूछेगा कि भाई जब खोज ही चौदह सौ अट्ठानवे में हुई है तो कैसे हम महान कैसे हो सकते हैं? तो मेरा उस पर यही कहना है कि जिन लोगों ने जरा सा भी, हम लोग इतिहास को अपनी सुविधा के अनुसार पढ़ते हैं, आधा पढ़ते हैं कि जो जिसमें हमें भारत को अपमानित करने का अवसर मिले वो हम पढ़ लेते हैं, लेकिन जहां भारत को गौरवान्वित करने का अवसर मिलता है वो हम छोड़ देते हैं।
हम्म।
कैसे? वेन सांग लिखता है अपनी पुस्तक में कि भारत जब वो आया तो उसने कहा कि भारत इतना समृद्ध था कि जब मैं किसी जगह पे शाम हो जाती थी मुझे घूमते टहलते और मैं किसी से जल मांगता था।
हम्म।
सोचिए जरा आप कि नैतिक मूल्य हमारे कितने अच्छे थे, दया कितनी थी हमारे हृदय में, करुणा कितनी थी और आर्थिक स्थिति कितनी बढ़िया थी। उन्होंने कहा जब मैं किसी से पानी मांगता था तो पूरे भारत में कहीं मुझे पानी नहीं मिला। मिलता था क्या? दूध, रोटी, गुड़, घी। मतलब ये कि क्या खाओगे बेटा, तुम थक गए होगे, तुम भारत के नहीं लग रहे हो, बाहरी लग रहे हो, थोड़ा आराम कर लो। ऐसा उसने अपनी पुस्तक में लिखा है। ये भारत है।
जी।
हमें तो लगता है कि इस पर बहुत गर्व करना चाहिए, ये कोई अपमानित होने की बात तो नहीं है, ये तो बहुत गर्व का विषय है।
हम्म। हम्म।
ये उसने कहा कि मुझे भारत में पानी मांगने पे किसी ने पानी नहीं दिया, जब भी पानी मांगो तो उसके साथ दो चार चीज और दे देते हैं लोग। तो इसका मतलब कि हमारी आर्थिक स्थिति अच्छी रही होगी।
जी।
अगर आज की स्थिति में देखा जाए, आप किसी गरीब घर में चले जाइए, पानी मांगिए, बेचारा अगर मजदूरी कर रहा है, कुछ कार्य कर रहा है, तो हो सकता है वो पानी देगा। क्यों? क्योंकि वो भी नहीं चाहता कि मैं जानता भी नहीं हूँ, पहचानता भी नहीं हूँ, कुछ मेरे पचास साठ सत्तर रुपये खर्चा हो जाए, सौ रुपये डेली की उसकी कमाई है। तो इस स्थिति में तो हम केवल पानी दे देते हैं। या हो सकता है आज का परिवेश तो ऐसा हो गया कि अब तो कहीं पानी मांगना भी हो सकता है कि पढ़े लिखे शहरों में अब तो पानी मांगना भी बड़ा मुश्किल कार्य हो जाएगा। लेकिन भारत ऐसा हुआ करता था, ये तो इंडिया हो गया।
जी।
भारत ऐसा हुआ करता था कि वहाँ फाहियान ह्वेनसांग ने जो भारत के बारे में लिखा है, उसके अलावा सातवीं आठवीं शताब्दी के आसपास जब हम सोने की चिड़िया थे, जब खोज ही नहीं हुई थी तो हम सोने की चिड़िया कैसे हुए?
जी।
इसका मतलब कहीं ना कहीं तो कुछ तो गड़बड़ी है।
जी।
अगर हम सोने की चिड़िया हैं, कहा जा रहा है वैश्विक इतिहासकारों के द्वारा कहा जा रहा है कि भारत और चीन, चीन भी काफी धनी था उस समय, भारत के बारे में कहा गया कि भारत स्वप्न से भी अधिक धनी था, जितना आप सोच सकते हैं उससे भी अधिक धनी था।
हम्म। जी।
तो फिर इसका मतलब कि खोज हमारी चौदह सौ अट्ठानवे में नहीं हुई है।
अपनी बातचीत के दौरान आपने दो शब्द यूज किए, इंडिया और भारत, कि अगर आप इंडिया को देख रहे हैं तो जरूर खोज 1400 ईस्वी में हुई है, लेकिन अगर आप भारत को देख रहे हैं तो वो खोज नहीं हुई, वो तो बहुत पुराना है।
जी। बिल्कुल सही। जी, जी। जी, जी, बिल्कुल ठीक।
ये क्या फर्क है इंडिया और भारत में?
जी, फ़र्क यही है कि जो इंडियन मानसिकता है, ये भी आपने पहले ही कहा था, जो इंडियन मानसिकता है वो हमेशा इसी बेस पर चलती है कि भारत भाई बड़ा कमज़ोर पहले भी रहा है और आज तो समस्याएं दिख ही रही हैं।
जी।
आज तो जो आपने बताया कि जगह-जगह लड़ाई हो रही है, जगह-जगह गरीबी का आलम है, रोजगार की कमी है, महंगाई की समस्या है। तो आज की ये स्थिति है और उसको बताया जा रहा है कि पहले भी कमोबेश यही स्थिति थी।
हम्म।
तो गौरव करने का कोई कारण नहीं मिल पाएगा उनको। तो जो इंडियन मानसिकता है इसमें गौरव करने के लिए कुछ नहीं, क्योंकि आज तो समस्या है ये तो हम भी स्वीकार कर रहे हैं, आज समस्या है पर उसके कारण है।
जी।
हजार साल की गुलामी रही हमारे ऊपर।
जी।
अगर कोई आदमी हफ्ते भर किसी के घर में रह लेता है तो उसके बैलेंस में लोड आ जाता है कि अरे यार आज के ज़माने में कि भाई इतनी महंगाई है, अगर कोई हफ्ते भर किसी के यहाँ रह ले तो कहीं ना कहीं बैलेंस पे कुछ फ़र्क पड़ जाता है। लेकिन अगर कोई हज़ार साल, आठ सौ साल की मुगलों की, फिर उसके बाद दो सौ साल अंग्रेजों की, अगर इतनी लंबी गुलामी हमने झेली होगी, क्या क्या हमने खोया होगा, तब जाके ये स्थिति हमारी हुई है कि हमें उस पर कमी बताने का अवसर मिल पा रहा है।
बिल्कुल ठीक बात है। बालाजी जी, आज की अगर मैं यूथ की बात करूं, most of the youth India में नहीं रहना चाहता, भारत में नहीं रहना चाहता, वो भारत से कनेक्ट नहीं कर पाता, वो बाहर जाना चाहता है, क्योंकि वो ये महसूस करता है कि कि ये बहुत ही पिछड़ा हुआ देश है, इसमें कुछ नहीं है, कोई रिचनेस नहीं है किसी भी तरीके की, और जो एक जुड़ाव है अपनी कंट्री, अपनी जमीन, अपनी भूमि के साथ, वो मिस करता है।
जी, जी। बिल्कुल ठीक। जी। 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 जी।
तो मैं आपसे ये समझना चाहता हूं कि ऐसा क्यों है और ये कब हुआ, कब से होना शुरू हुआ कि हम अपने देश से इस प्रकार कट गए कि हम उसकी महानता को ना देख पा रहे हैं, ना उसकी उसको महान बनाने की तरफ प्रयास भी करना चाहते हैं, हम मूव करना चाहते हैं, हम क्विट करना चाहते हैं।
जी। बिल्कुल। जी। जी।
ये कब हुआ और क्यों हुआ?
बिल्कुल सही, बहुत अच्छी बात आपने उठाई। देखिए, अगर इतिहास का अध्ययन किया जाए तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय, तक्षशिला विश्वविद्यालय जहाँ आचार्य चाणक्य पढ़ाते थे, नालंदा विश्वविद्यालय बिहार में जिसको कि जला दिया गया था। कहते हैं इतनी पुस्तकें थी, इतना ज्ञान था, इतनी पुस्तकें थी कि छह महीने लगातार वो पुस्तकालय जलता रहा। कितना बड़ा रहा होगा। और दस दस हजार विद्यार्थी एक विश्वविद्यालय में उस समय पढ़ा करते थे, जिसमें कि पूरे एशिया महाद्वीप से और इसके पार से भी लोग आके वहां पे पढ़ाई किया करते थे। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं तो ये दोनों विचारधाराएं तर्कसंगत नहीं लग रही हैं।
जी जी।
अगर आज हम छोड़ना चाह रहे हैं तो इसका मतलब स्थितियां हमेशा ऐसी नहीं रही हैं।
जी।
सबसे पहले तो इस चीज का स्पष्टीकरण भाई है।
इसका मतलब पहले तो विदेशों के लोग आना चाहते थे।
यहां आ रहे थे, पहले लोग यहां आ रहे थे, चाहे वो व्यापार करने के बहाने, चाहे वो लूटने के बहाने, चाहे वो कुछ पाने के बहाने, चाहे शिक्षा लेने के बहाने।
जी। जी। जी।
पहले लोगों की मानसिकता में यह बैठा था कि येन केन प्रकारेण किसी प्रकार भारत पहुंचा जाए और भारत से विभिन्न प्रकार के लाभ उठाए जाएं।
जी।
बाद में क्या हो गया? बाद में हुआ जैसे मैंने बताया कि विशेष रूप से उसमें कारण रहा है कुछ हद तक हम गुलामी को कह सकते हैं, पराधीनता, और कुछ हद तक हमारी राजनीति। अब अभी अगर सत्तर साल से तो हमारे पास किसी तरह की कोई गुलामी नहीं रही है, लेकिन राजनीति हमारी इस प्रकार जरूर रही है, उसने यहाँ के विद्यार्थियों को एक अच्छा बेसिक स्ट्रक्चर देने का कभी प्रयास ही नहीं किया है कि यहाँ पे बड़ी बड़ी कंपनियां खुलें, आप उसमें यहाँ रह के काम करिए, उनको सुविधाएं नहीं मिलेंगी, उनको उतना अच्छा वेतन नहीं मिलेगा, उनको कानून व्यवस्था अच्छी नहीं मिलेगी।
हम्म। हम्म।
अगर आप जहाँ पे आपकी कंपनी है वहीं पे अगर आसपास डेली मर्डर होता हो, वहाँ पे लड़ाई होती हो, जैसा आपने भी कुछ देर पहले कहा था दंगा फसाद होता हो, मुझे नहीं लगता कि कोई वहां पर निवेश करना चाहेगा।
हम्म।
ये कारण है लोगों के भगने का।
हम्म।
शिक्षा व्यवस्था पे हमने ध्यान नहीं दिया, शिक्षा पे हम एक परसेंट, जीरो परसेंट, डेढ़ परसेंट इतना ही खर्चा करते रहे।
हम्म।
रिसर्च पे हमारा खर्च बहुत कम है अपेक्षाकृत चीन के, अमेरिका के, इसराइल के, जो हम लोग रिसर्च पे खर्च कर रहे हैं वो बहुत ही कम है, बहुत कम प्रतिशत हम उस पर खर्चा कर रहे हैं।
जी। जी।
तो वो क्यों रुकेंगे? उनको रिसर्च करना है, उसको शोध करना है।
हम्म। जी।
तो आपने शोध के लिए कोई बड़े विश्वविद्यालय उपलब्ध नहीं कराए, ऐसे संसाधन आपने उपलब्ध नहीं कराए, ऐसी परिस्थितियां आपने नहीं निर्मित की, भाग के उसको अमेरिका जाना, इसराइल जाना, कनाडा जाना व्यवस्था है, उसकी मजबूरी है।
हम्म।
क्योंकि स्वार्थ तो कहीं ना कहीं इतना तो अब हर आदमी अब्दुल कलाम तो नहीं हो जाएगा। अब्दुल कलाम जी को बड़े बड़े ऑफर आए और उनको कहा गया कि आप यहाँ जाइए, जितना आप वहाँ पूरे साल में अगर आपकी कोई इनकम होगी प्रतिदिन उतना हम देने के लिए तैयार हैं।
हम्म।
नहीं, उन्होंने कहा नहीं, मुझे तो मेरे भारत का कल्याण करना है, यहाँ रुकिए। वो होमी जहांगीर भाभा, उनके बारे में तो ये भी कहा जाता है परमाणु पूरी व्यवस्था के जनक, और उन्होंने कितना कुछ देश को दिया कि आज जो हम परमाणु क्षेत्र में आगे, इसरो हमारा नंबर एक पे काम कर रहा है इस समय अन्य देशों की तुलना में।
हम्म।
बहुत कम खर्चे में बड़ी बड़ी मिसाइलें, बड़े बड़े रडार और बड़े बड़े तकनीकी जो है वस्तुओं को बना दे रहा है। तो उसमें कहीं ना कहीं डॉक्टर भाभा जी का योगदान है, सर्वप्रमुख योगदान है। तो भाभा जी को बहुत लालच दिया गया कि आप वहाँ जाइए, यहाँ तक कि उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया। तो आपको जानकारी होगी जब उनका विमान अमेरिका से इधर चला, तीन सौ कुछ लोग बैठे थे, पूरे विमान को पता नहीं कैसे क्रैश किया गया कि सारे लोग उसमें मृत हो गए।
हम्म।
तो सोचिए प्राणों तक की बाजी लोगों ने लगा दिया भारत को देने के लिए, लेकिन हर आदमी वैसा नहीं हो जाएगा। आदमी को अपना निजी स्वार्थ देखना है कि भाई मेरी आ, मेरी उपलब्धि कहाँ जाके आगे बढ़ रही है, मेरा विकास कहाँ पे हो पा रहा है, मैं जो करना चाहता हूँ कहाँ पे कर पाऊंगा। तो निश्चित रूप से उसको हमारी तुलना में आज के आज की इंडिया की तुलना में अन्य देशों में व्यवस्थाएं अच्छी मिल पा रही हैं, मजबूर होकर जा रहा है वो।
मैं आ, मुझे याद है अभी इस, हमारे इस डिस्कशन से पहले जब हम ऐसे ही रूम में बैठ के डिस्कशन कर रहे थे तो उसमें आ, हम इस बात पे चर्चा कर रहे थे कि आज तो चलिए हम मुड़कर देखते हैं तो शायद गुलामी या उसके बाद कुछ पॉलिटिक्स ने भारत को नुकसान पहुंचाया, लेकिन कुछ विदेशी ताकतें भी ऐसी रही हैं जिसने भारत के गौरव को दोबारा भारत को वो के लोगों को वो गौरव महसूस ना हो, उस पर पूरी एक प्रयास, एक पूरा कॉन्स्पिरेसी है।
जी। ना होने। जी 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 जी।
अब जैसे कि हम बात कर रहे थे, चाहे हैप्पीनेस इंडेक्स की बात कर लो आप, अब हैप्पीनेस इंडेक्स के अंदर जहां भारत नीचे आता है वहां ही बांग्लादेश और श्रीलंका जैसे जो <laughs> ऐसे देश जो है वो ऊपर है।
नीचे स्थान पे जी, श्रीलंका, पाकिस्तान।
तो मैं आपसे ये समझ रहा हूँ ये क्या ताकतें हैं और क्या पर्पस है इनका?
बिल्कुल बिल्कुल ठीक। देखिए इसमें यह है कि इसमें विशेष योगदान पश्चिमी मीडिया का है।
जी।
पश्चिमी मीडिया चूंकि हम गुलाम रहे उनके, वो किसी कीमत पे ये नहीं चाहते।
जी,
होता है एक सामान्य तरीका है कि अगर कहीं किसी आदमी ने किसी के यहाँ दो चार साल से कब्जा किया हो और उसके बाद वो कभी नहीं चाहेगा, वो आदमी जब छोड़ के चला जाएगा वो कभी नहीं चाहेगा कि ये आदमी आगे बढ़ जाए। क्यों? क्योंकि पता नहीं कब वो आदमी अगर आगे बढ़ गया तो पता नहीं कब मुझे ही आईना दिखाना शुरू कर दे।
बिल्कुल।
तो इसीलिए उसके लिए विभिन्न तरीके अपनाए गए। उसके लिए विदेशी मीडिया का इतना रोल है कि भारत में चाहे सांप्रदायिकता की स्थिति हो, गोरे कालों के आधार पे बहुत बड़ा विभेद अमेरिका में रहा है, बहुत बड़ा। अब्राहम लिंकन को सिर्फ इसीलिए मार दिया गया था, इसलिए एक राष्ट्रपति को, अमेरिका के राष्ट्रपति को मार दिया गया क्योंकि वो समानता की बात करते थे। लेकिन फिर भी वो कह रहे हैं कि हम बहुत अच्छे हैं, हम सबको समानता। भारत से करीब बीसों तीसों साल बाद महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया पश्चिमी देशों ने। पश्चिम देशों के दर्शन में कई जगह कहा गया है कि स्त्री में आत्मा नहीं होती है। ये मैं बिल्कुल पढ़ी हुई बात आपको बता रहा हूं, लेकिन चूंकि निजी बात ना हो जाए इसलिए मैं किसी इतिहासकार का नाम नहीं ले रहा हूं, लेकिन ये बहुत प्रसिद्ध इतिहासकारों ने ऐसा कहा है पश्चिम के कि भाई स्त्रियों में आत्मा नहीं होती है तो मतदान देने का अधिकार नहीं। कई कई जगह तो ऐसा कहा गया है कि एक आदमी की गवाही, एक आदमी की गवाही और दो महिलाओं की गवाही बराबर होगी। एक आदमी और एक महिला में बराबर बुद्धि नहीं है, इसलिए वो एक आदमी की और एक महिला की गवाही समान नहीं होगी। दोनों ने भले कोई चीज देखी है, जब दो औरतें होंगी एक आदमी होगा तब वो गवाही समान मानी जाएगी। ऐसी विचारधारा वाले लोगों ने भारत को आईना दिखाने का प्रयास किया। ऐसे लोग जिन्होंने स्त्री को स्त्री नहीं समझा, जीव नहीं समझा, वो लोग भारत को भारत को सुझाव देते रहते हैं, भारत को सिखाते हैं, भारत को पढ़ाते हैं। और चूंकि हम अपने गौरव को नहीं जानते हैं, हम ये नहीं पढ़े हैं कि यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता। हमने कभी भी स्त्रियों को सम्मान देने की बात की ही नहीं।
बिल्कुल।
हमारे यहाँ स्त्री को कभी बराबरी देने की बात की ही गई नहीं गई। यहाँ पे स्त्री पूजा के लिए कहा गया है कि स्त्री की पूजा पूजा करना चाहिए।
तो हम तो इस देश के लोग हैं, बराबरी की और समानता की तो कोई बात ही नहीं है।
बिल्कुल।
हमारे, हमारे सिद्धांत ये रहे हैं कि महिला पूजा के योग्य है, चाहे वो माँ के। आप, आप देखिए नवरात्रि चल रही है, मैं इसी के माध्यम से सब लोगों को नवरात्रि की शुभकामनाएं भी देना चाहता हूँ।
जी।
आपके माध्यम से सभी लोगों को नवरात्रि की बहुत बहुत मंगल कामनाएं। तो नवरात्रि के व्रत में एक कन्या पूजन होता है, आपको पता हो, जो कि लोग कन्याओं को नौ, विशेष रूप से क्योंकि नौ दिन माने गए हैं, नौ स्वरूप माने गए हैं देवियों के, नौ कन्याओं को लोग, आखिर ये प्रतीक किस बात का है?
हम्म। जी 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 जी, कन्याओं को भोजन कराते हैं।
हम पूरे संसार की महिलाओं को इतना सामर्थ्य तो हमें नहीं कि एक दिन अपने घर पे बुला के सबको पूजा कर देंगे। प्रतीक हमारे पास क्या है? प्रतीक ये है कि हाँ, हम ये करना जरूर चाहते हैं। क्यों? क्योंकि नौ बच्चियों को बुलाते हैं। आज की ही डेट में, आज के दिन मेरे पिताजी ने, अकेले घर पे हैं वो इस समय, संयोग ऐसा है कि मेरी माताजी बाहर हैं, मेरे पिताजी ने अकेले होने के बावजूद बाहर से मिष्ठान वगैरह ला के नौ कन्याओं को घर पे, नौ छोटी छोटी बच्चियों को ला के उनका पैर धुल के, उनको पैर पड़ के और उनको मुंह मीठा कराया गया, उनका, उनको भोजन दिया गया, उनको कुछ उपहार, पढ़ाई लिखाई की चीज़ें दी गई कि आप ये पेंसिल लीजिए, रबड़ लीजिए, इससे आप पढ़िए। सोचिए कि आखिर इसके माध्यम से हम क्या कहना चाहते हैं। हम ये जो नौ बच्चियों की पूजा करते हैं, क्यों करते हैं? इसलिए कि महिलाएं पूजा के योग्य हैं। महिलाओं में हमने देवी का स्वरूप देखा है, इसलिए हम ऐसा कार्य करते हैं।
एक तरफ हालांकि हम ये बात कर रहे हैं कि जहां नारी को पूजा जाता है वहीं देवता निवास करते हैं, लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि अब आज की तारीख में भारत में स्पेशली जिस तरीके से रेप की खबरें आती है, जिस तरीके से इतना ज़्यादा विमेन का एक्सप्लॉयटेशन दूर दराज गांव की तरफ मैं कहूँ कि बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, तो इस पर आपकी क्या टिप्पणी है कि एक तरफ एज ए कल्चर हम उसको माता भगवान मानते हैं, लेकिन दूसरी तरफ हमारी ही सोसाइटी का कुछ सेगमेंट ऐसा है जो उसको शायद कुछ नहीं समझता।
जी। जी। जी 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 मैं इसको इस आधार पे स्पष्ट करना चाहूँगा कि अगर हमें शिक्षा बाल्यकाल में जो शिक्षा मिल जाती है वो जीवन भर प्रभावी रहती है।
हम्म।
जो बाल्यकाल में हमको शिक्षा मिलती है, अगर माता पिता हमारे बोलते हैं कि भाई फला आदमी के घर पे आप नहीं जाना, ना वो जाते हैं और बच्चे को भी मना करते हैं।
हम्म।
आप देखिएगा कि धीरे धीरे वो बच्चा वहाँ से कट जाएगा। लेकिन बगल में कोई ऐसा घर है कि जहाँ माता पिता बराबर जाते रहते हैं, आना जाना उठना बैठना लगा है, तो ऑटोमेटिक बच्चा वहाँ पहुँच जाएगा।
हम्म।
मतलब बच्चा किसी भी चीज़ों को ग्रहण करने के लिए खाली कोरा कागज है, वो ग्रहण करता है। तो जब आपने पढ़ाया प्राइमरी में, जूनियर हाई स्कूल में, जो नैतिक शिक्षाएं थी, अगर आपको याद हो जब हम लोग छोटे थे तो एक किताब चला करती थी नैतिक शिक्षा,
नैतिक शिक्षा जो आज नहीं है, अब नहीं है।
जो अब नहीं है। आखिर क्या कारण था कि हमने नैतिक शिक्षा को खत्म कर दिया? उसमें यह बताया गया था कि गुरु की सेवा करिए, गुरु आदर के योग्य होते हैं, गुरु का अपमान मत करिए, गुरुओं को नित्य चरण स्पर्श करिए।
बिल्कुल।
और हम लोग जब छोटे थे तो गुरु जी कहते थे कितना स्वावलंबन सिखाया जाता था। स्कूलों में जब हम जाते थे तो अपने से ही पहले विद्यालय को हम लोग साफ करते थे, अपने से, और उसके बाद गुरुजी की टेबल वगैरह साफ किया करते थे, उनकी कुर्सियां। कितना अच्छा ये गौरव की बात है, आज मुझे वो बात याद आती है तो बड़ी प्रसन्नता होती है। उससे मैंने बहुत कुछ सीखा और जीवन में आज जहाँ भी हैं साफ सफाई करना और ये सब चीज़ें करना हमारे पूरे जीवन में आ गई हैं, क्योंकि वो चीज़ हमने बचपन से देखी है। लेकिन अगर इन चीज़ों से हमको काट दिया जाएगा, झूठ बोलना गलत बात है हमको नहीं बताया जाएगा, चोरी करना गलत बात है, ये नैतिक शिक्षा हमको हटा दी गई। जब कोई नैतिकता नाम की चीज रह ही नहीं गई, वो किताब ही आपने पूरी तरह हटा दी। आखिर कौन सा आपने शोध किया, क्या उस किताब से बच्चों पे गलत असर पड़ रहा था? आपने कोई रिसर्च किया, कोई आपके पास डाटा है कि आपने क्यों उस पुस्तक को बंद किया, किस कारण पे कि वहां नैतिक शिक्षा थी? हाँ, और या तो उसका नाम था हमारे पूर्वज, हमारे पूर्वज एक पुस्तक थी, उसमें हमारे महापुरुषों के बारे में लिखा रहता था, गौतम बुद्ध जी के बारे में, महावीर स्वामी, श्री राम भगवान, श्री कृष्ण जी, कबीरदास जी, गोस्वामी जी, मीराबाई, ऐसे महापुरुषों का नाम रहता था, क्रांतिकारियों का नाम रहता था। अब तो वो सब चीजें खत्म हो गई ना।
वाकई।
तो आखिर ये खत्म करके हमने बच्चों को उस दिशा में जाने के लिए विवश कर दिया कि अब आप स्वच्छंद हैं, अब आप जहां चाहिए जो चाहिए। आखिर आप बताएं, अगर बच्चे
बचपन से उन्हें नैतिकता का जो पाठ की आप बात कर रहे हैं, वो नैतिकता का पाठ अब नहीं है।
जी बिल्कुल नहीं है।
और क्या इसके पीछे अगेन वही विदेशी ताकतें हैं? क्योंकि हमारा आज का करिकुलम, पढ़ाई का जो पूरा करिकुलम है, जो किताबें हैं, वो मो, मोटा मोटा कॉपी पेस्ट है।
जी। जी।
वहां तो नैतिक शिक्षा नहीं चलती थी, तो वो नैतिक शिक्षा वहां नहीं तो यहाँ क्या काम है उसका?
जी जी जी।
उसको यहां से हटा दिया गया, क्योंकि पूरा हमें तो अंग्रेजी करिकुलम रखना है।
जी हाँ।
हमारी यहां पर अंग्रेजी के अंदर पूरा पाठ्यक्रम हो गया और हर चीज हो गई। इनफैक्ट हम अपनी किताबों में ये कहने लगे कि Akbar is the great but Maharana Pratap is not the great.
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस पर क्या कहना है आपका?
देखिए, यही अभी कुछ देर पहले बात की जा रही थी कि जो भारतीय महानता के साक्ष्य हैं, हमने उनको हटाया है, हमने उनको इग्नोर किया है। राणा प्रताप जी के जीवन के बारे में ऐसे हजारों तथ्य हैं कि अगर बच्चों को बता दिया जाए तो रोए खड़े हो जाएंगे बच्चों के कि उन्होंने हमारे लिए, आने वाली पीढ़ियों के लिए, उस समय के लोगों के लिए, स्वतंत्रता के लिए कितना बड़ा त्याग किया। मतलब आप सोचिए कि यहाँ अगर आदमी को सूखी रोटी मिल जाए, सूखी रोटी तो खा नहीं पाएगा आदमी, खा नहीं पाएगा। जबकि हम लोग कोई बहुत बड़े बहुत बड़े मतलब राजे महाराजे नहीं हैं, लेकिन जो व्यक्ति कल तक राजा था, कल तक राज परिवार से रहा हो, और उसको ऐसी स्थिति आती कि घास की रोटियां खानी पड़ती है, घास की, ऐसी स्थिति में उन्होंने स्वतंत्रता को बचाए रखा। तो स्वतंत्रता का क्या मूल्य है, स्वतंत्रता कितनी कीमती है, क्या इससे बड़ा उदाहरण कहीं मिल सकता है संसार में कि वो स्वतंत्रता को बचाए रखने के लिए उस महापुरुष ने घास की रोटियां खाई,
हम्म,
अकेले पड़ गए, अलग थलग पड़ गए, अन्य जगहों से संधि करके, किसी को लालच दे के, किसी को डरा के, किसी को धमका के, साम दाम दंड भेद के द्वारा चारों तरफ से घेरने का प्रयास किया गया, लेकिन फिर भी उस महापुरुष ने कभी घुटने नहीं टेके। कोई बात नहीं, घास जंगल चले जाएंगे, घास की रोटियां खाएंगे, सब ठीक है, लेकिन पुनः सेना तैयार करेंगे और पुनः स्वाधीनता परम आवश्यक है।
हम्म,
स्वाधीन रहेंगे, कभी किसी के गुलाम नहीं रहेंगे।
हम्म।
तो ये भारत देश की संस्कृति है कि स्वाधीनता, इसी को गोस्वामी जी महाराज कहते हैं, उन्होंने भी बताया कि नहीं दरिद्र सम दुख जगमाही, उन्होंने कहा कि कोई दुख जो है दरिद्रता के समान नहीं है और स्वाधीनता के समान कोई सुख नहीं है कि आप अपने से कंट्रोल हो, आप स्वतंत्र रहें, जो करना चाहें जीवन में आप कर सकें।
हम्म। हम्म।
लेकिन हमारे देश में स्वतंत्रता की बात की गई है। अब क्या हो गया, अब आ गई स्वच्छंदता।
हम्म।
अब स्वतंत्रता नहीं रह गई, अब हम स्वच्छंद हो गए कि अब हमारे मर्जी पे है कि हम महाराणा प्रताप को पढ़ेंगे कि नहीं पढ़ेंगे, सीखेंगे कि नहीं सीखेंगे, आप हमको बता नहीं सकते हैं।
जी।
अगर नैतिक शिक्षा हटा दिया सरकार ने तो आप जो है, आप आवाज़ उठाने वाले कौन हैं कि भाई अगर हम आवाज़ उठा रहे हैं तो हो सकता है कुछ लोगों की निगाह में हम सेकुलर जो है ना रह जाएं, कुछ लोगों की निगाह में हम सांप्रदायिक हो जाएं कि भाई अगर हम महापुरुष इनकी बात कर दें, शिवाजी महाराज की बात करें तो हो सकता है लोग हमको सांप्रदायिक घोषित कर दें।
जी जी जी। <laughs> ठीक बात। हाँ, ठीक बात है, बिल्कुल। किताबों में तो ऐसा भी कहा गया है कि औरंगजेब महान थे और शिवाजी महान नहीं।
जी जी जी, उसको आप देख सकते हैं कि उन्होंने कहा, जो कहा वो तो ठीक ही है, किया क्या उन्होंने, कहते हैं ना कि कहो कम करो ज्यादा, तो भारत के विरोधी ने यही किया, कार्य ज्यादा किया बोला कम।
हम्म।
ज्यादा कैसे किया? जो उन लोगों की पाठ्य पुस्तकों में जो स्थान है उनके लिए दो दो चार चार पन्ने, दो दो चार चार पाठ हैं, और हमारे महापुरुष शिवाजी महाराज के लिए, गुरु गोविंद सिंह जी के लिए, महाराणा प्रताप के लिए, रानी दुर्गावती के लिए, रानी लक्ष्मीबाई के लिए, महाराजा सुहेलदेव पासी उनके लिए, महारानी उदा देवी पासी, ऐसे लोग जिनको कि आज हम अलग निगाह से देखते हैं और समाज कहता है कि भाई बड़ा जाति भेद है, बड़ी परेशानियां हैं, उस पर भी अभी हम आगे आएंगे।
हम्म।
जातियों की भी स्थिति कुछ ही दिन पहले खराब हुई, वरना जिनका मैं नाम ले रहा हूं महाराणा प्रताप उनको अपना आदर्श बताते थे, आज उनको लोग छू नहीं रहे हैं, आज उनको स्पर्श नहीं कर रहे हैं, उनको अछूत बोल रहे हैं। और पुराने समय में वो राजा थे, महाराजा सुहेल देव पासी, महारानी उदा देवी पासी, और आज वो बेचारे जो है समय के साथ साथ चूंकि आक्रमणकारियों के हिसाब से उन्होंने काम नहीं किया, उनके कहने पे नहीं वो चले, तो धीरे धीरे गंदा कार्य उनसे करवाया गया, मैला उठवाया गया, कूड़ा फेंकवाया गया, तो धीरे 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 भाई गंदगी सबको अप्रिय होती है।
जी जी जी। जी। जी।
हमारे आपके घरों में अगर कोई व्यक्ति कूड़ा फेंक के आता है या तो लेट्रिन बाथरूम साफ करके आता है, कहा जाता है पहले आप स्नान करिए तब आप इधर आइए, तब तक के लिए तो आप अछूत हो ही जाएंगे।
जी। हम्म। हम्म। जी।
इसी तरह धीरे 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 ये व्यवस्था ऐसे हो गई कि हमने ध्यान नहीं दिया, हमारे ही लोग, हमारे ही भाई, हमारे बराबरी के लोग, उनको हमने बहुत बड़ा ये ये हालांकि हमारा भी इसमें दोष है, इसमें कुछ ऐतिहासिक रूप से भी गलतियां रही और सबसे बड़ी कमी हमारी स्वयं की रही कि हमने अपने ही लोगों का अछूत होते देख लिया।
जी।
जब भारत का सबसे बड़ा दुर्भाग्य जातिवाद रहा है, बातें ही शुरू हुई थी, इसीलिए हम लोगों ने अपने नाम के आगे कभी भी जाति का प्रयोग नहीं किया, क्योंकि जाति बांटने का कार्य कर रही इस समय।
जी। जी जी। जी।
कभी हुआ करती थी वो कार्य करने की एक पद्धति थी, एक एक तरीका था कि हाँ ये लोग ये कार्य कर लेंगे, वो लोग ये कार्य कर लेंगे। बाद में उसको ऊंच नीच से जोड़ दिया गया, छुआछूत से जोड़ दिया जोड़ दिया गया।
जी।
ये बहुत बड़ा दुर्भाग्य रहा है।
हाँ, ये मैं इस बात से एग्री करता हूँ क्योंकि अगर आप एक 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 कंप्लीट कल्चरल के ऊपर अटैक के तरीके से हम इसे बोल सकते हैं। एक जमाने में जैसे दो रेफरेंस मेरे माइंड में इस वक्त आ रहे हैं, मैं इन पर आपके विचार जानना चाहूंगा। जैसे एक ये आ रहा है कि हम तो हमेशा, हमारा तो राष्ट्रीय खेल हॉकी रहा था और हम हॉकी के अंदर विश्व विजेता रहे थे, हमने ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीते थे, लेकिन उसके बाद कब हम हॉकी हमारे माइंड से वाइप आउट हो गया और क्रिकेट हमारा जाने अनजाने हमारे दिलों में, हमारे दिमाग में एक नेशनल खेल बन गया।
जी, बिल्कुल सही।
और दूसरी तरफ की योग जो हमारी रूट्स का था, हमारी हेल्थ, माइंड बॉडी सोल की हेल्थ के लिए जो योग था वो वाइप आउट हो गया और स्टीरॉइड लेकर के जिम में बॉडी बनाना, विदेशी बॉडी बिल्डर्स की फोटो लगा करके वो बनाना, वो प्राइम बन गया। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये पूरा एक you know एक, एक तरीके से प्लान्ड एक पूरा एक ऐसा एक सिस्टम डेवलप हुआ जिसे आप कह रहे हैं कि विदेशी ताकतों ने किया। तो इस पर आपकी क्या राय है योग पर, और जैसा कि मैंने बताया कि क्रिकेट वर्सेस
पहले मैं बात करना चाहूँगा हॉकी पे, आपके स्मरण के बाद फिर मैं योग पे आना चाहूँगा।
जी।
सबसे पहली बात तो ये कि हॉकी में जो हमारे पास पदक हैं, हमारे पास मेजर ध्यानचंद हैं, जिनको कि हॉकी का जादूगर कहा जाता है।
हम्म। जी। हम्म।
हमारे सौभाग्य से हमारे प्रयागराज में उनका जन्म हुआ है और हम मूल रूप से प्रयागराज से हैं, तो बड़ा गर्व का अनुभव होता है कि ऐसे महापुरुषों का जन्म प्रयागराज में।
जी जी। जी।
प्रयागराज वैसे भी बड़ी पवित्र स्थली रही है।
जी।
तो कहने का मतलब ये रहा कि हॉकी में हमारे पास उपलब्धियां इतनी अधिक रहीं, लेकिन उसके बावजूद एक समय वो आता है कि जब मेजर ध्यानचंद एक स्टेडियम में, वो व्यक्ति जो हॉकी का जादूगर है, वो आदमी मैच देखने जाता है, वहां पे प्रधानमंत्री मैच देख रहे होते हैं और उनको मेजर ध्यानचंद जी को घुसने का अवसर नहीं मिल पाता है। अब आप सोचिए कि ये कितना दुखद है, जिसकी वजह से, एक व्यक्ति की वजह से कम से कम तीन तीन ओलंपिक में उन्होंने अपने निजी प्रदर्शन से उन्होंने ओलंपिक में स्वर्ण जिताया, ओलंपिक में। और जबकि सब सब लोगों की पता होगा कि जो क्रिकेट का विश्व कप होता है बारह तेरह चौदह पंद्रह देशों से होता है।
जी।
ओलंपिक में कितने अधिक देश खेलते हैं, ओलंपिक में लगभग लगभग सारे ही देश अपने अपने स्तर पर भाग लेते हैं।
जी। जी।
इतनी बड़ी प्रतियोगिता में उन्होंने भारत को स्वर्ण पदक दिलाए और उनको कहा जाता है कि वो गोली की रफ्तार से मतलब गोल किया करते थे, हॉकी के जादूगर थे। लेकिन सम्मान ऐसे लोगों का इतना कम रहा कि जो मैंने बताई कि ऐसी दुखद घटना हुई। क्रिकेट में आप देख लीजिए, क्रिकेट से जो कभी भी जुड़ा हुआ आदमी रहेगा, जिसने दो चार मैच भी खेल लिए होंगे, पांच मैच खेल लिए होंगे, भारत में बड़े आदर के निगाह से, बड़े सम्मान की दृष्टि से देखा जाता है। बहुत दुखद है, अत्यंत दुखद है। हॉकी बस बस इसलिए कि उसको अंग्रेजों के समय से ही, विभाजन के पहले से ही क्रिकेट को बहुत बढ़ावा दिया गया भारत में अंग्रेजों के द्वारा, और हॉकी पे तरह तरीके के प्रतिबंध लगाए गए, कोई उनको सुख सुविधाएं नहीं दी गई, उनको ग्राउंड्स अवेलेबल नहीं कराए गए, उनको जो है आने जाने की सुविधाएं नहीं दी गई, उनको खेलने के लिए वित्तीय सहायता नहीं दी गई।
क्योंकि वो इंग्लैंड का राष्ट्रीय खेल है। <laughs> जी।
तो कहने का मतलब कि क्रिकेट को हमने इतना बढ़ा दिया कि एक खेल क्रिकेट की आज स्थिति ये है, अगर एक कोई सामान्य मैच आ रहा है, सामान्य मैच कोई किसी देश से, भारत से श्रीलंका से कोई मैच आ रहा है, जो स्पोर्ट्स वाला पेज है आप देखिएगा कभी उसमें हेडलाइन बन के आता है कि ये स्कोर हुआ और इसने फला, वहीं पे हो सकता है नीचे कबड्डी का वर्ल्ड कप चल रहा हो, वर्ल्ड कप, और भारत पिछले कई बार से, करीब चार पांच बार से कबड्डी में विश्व विजेता रहा है, वो खबरें हमेशा नीचे रहेंगी। क्रिकेट का एक सामान्य मैच है, सामान्य मैच, वो हेडलाइन में स्थान पाता है, और जो अन्य चीजों की वैश्विक स्तर की प्रतिस्पर्धाएं हैं उनके लिए छोटा सा स्थान दिया जाता है। तो कहीं ना कहीं मीडिया हमारी बौद्धिक गुलामी के अनुसार पश्चिम की मीडिया ने जो रास्ता दिखाया है उसी दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। इसीलिए मैंने कहा, लेकिन इसमें अब हम केवल पश्चिम को दोष नहीं दे सकते हैं, वो तो अब चले गए। अगर अब आप अपना ट्रेंड बदलने का बदलने का प्रयास करिए, मारने नहीं आएंगे आपको वो, लेकिन आप बौद्धिक रूप से ही आप गुलाम हो गए।
आज तो हम आजाद हैं जी।
एक हजार साल का वो जो असर है वो जा ही नहीं रहा।
क्या आप ये कहना चाह रहे हैं हम आज भी गुलाम हैं, चाहे दिमागी तौर?
जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, बौद्धिक रूप से, निश्चित रूप से, बौद्धिक रूप से।
हम्म।
मैं आपको उदाहरण देता हूं, हमारे पास खाने पीने के ऐसे साधन रहे हैं, हमारे पास भारत में दूध, दही, लस्सी, छाछ, गन्ने का रस और नींबू की शिकंजी हमारे यहाँ बहुत प्रयोग होती रही है पहले से, जो कि पेट के लिए भी बहुत अच्छी होती है। बेल का रस, गर्मी अगर आपको लगी हो, लू लगी हो, आप शुद्ध बेल को पीजिए, आपको बहुत लाभदायक जो है स्थिति में पहुंचाएगी। बावजूद इसके कोका कोला को ये बता के पिया जाता है कि भाई अगर एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी में आपको छलांग लगाना है तो ड्यू पी लीजिए, आप ड्यू पी लीजिए और तुरंत यहां से दूसरी पहाड़ी में छलांग लगा जाइए।
<laughs> जी। जी।
अब आप समझिए कि रामदेव जी को ये कह के अपमानित कर दिया गया किसी जगह पे, मैं मैं कोई उनका मतलब प्रवक्ता नहीं हूं, लेकिन कम से कम उन्होंने भारतीयता को अगर बढ़ाने की बात कही कि आयुर्वेद में हर चीजों का समाधान है, हर व्याधियों का समाधान है, तो उनको सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल अपराधी की तरीके से खड़ा करके और उनको जो है बड़े उपदेश दिए। लेकिन क्या वो लोग टेलीविजन नहीं देखते हैं? हालांकि जज हैं, सम्मानित होते हैं, हम उनका सम्मान करते हैं, लेकिन क्या वो लोग टीवी नहीं देखते हैं? क्या ये चीजें गलत नहीं है कि अगर ड्यू पिला, आप बच्चे को क्या सिखा रहे हैं? हो सकता है, मुझे लगता है कहीं ऐसा शक्तिमान सीरियल अगर आपने देखा होगा, जब शक्तिमान ऐसे ऐसे घूमता था, उड़ जाता था, देश में कम से कम सैकड़ों बच्चों की मृत्यु हुई है, वो छत के पास जाके और ऐसे ऐसे वो कपड़ा पहन के गोल गोल घूम जाते थे।
जी।
क्या कल को अगर कोई बच्चा ड्यू पी के और एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी में छलांग लगाने का प्रयास करे तो कौन इसका दोषी होगा?
ठीक।
आप आपने उसको गलत नहीं कहा, लेकिन अगर रामदेव बोल दिए कि भाई कोरोना से लेके किसी भी व्याधि का उपचार आयुर्वेद में है, तुरंत उनको जो है अपराधी बना दिया गया। कैसे आपने ऐसा बोल दिया?
जी।
महान तो हमारा एलोपैथ है।
जी।
ये अलग बात है कि डायबिटीज की दवा खाना शुरू करिए, जिंदगी भर खाते रहिए, कभी डायबिटीज से कोई एक व्यक्ति भारत में दिखा दीजिए जिसका डायबिटीज जाके पूरी तरह से क्लियर हो गया हो।
ठीक हो गया, बिल्कुल।
कोई एक व्यक्ति जिसको हृदयाघात की समस्या हो, बीपी की, ब्लड प्रेशर की,
एक गोली अगर शुरू होती है तो वो जीवन भर चलती
जी जी, ये हम अंग्रेजी पद्धति की दवाएं खाए जा रहे हैं, लेकिन मेरा आयुर्वेद ये कह रहा है कि आप बीमारी मत बनिए। देखिए, किसी भी पैथी का या किसी भी व्यक्ति का या किसी भी संस्थान का जो लोगो होता है, लोगो, वो उसके बारे में पूरी बात बता देता है, थोड़े में ही आप सब कुछ समझ सकते हैं। तो जो आयुर्वेद का मूल कथन है वो ये है कि आप ऐसी अपनी दिनचर्या बनाइए कि आप बीमार ही ना पड़ें। कितना बड़ा अंतर है कि एक पैथी वो है कि जब हमें बीमार होने के बाद उपचार बताती है, हम उसको खाते हैं।
है। जी।
पूरा संसार जानता है कि अगर हमने बीपी की और डायबिटीज की दवाई लेना शुरू की तो किडनी इफेक्टेड सौ प्रतिशत होना ही होना है। किडनी फेलियर की संभावना धीरे धीरे बढ़ती जाएगी, सभी को मालूम है। तो एक पैथी आप दे रहे हैं कि वो भी ठीक भी नहीं होगी, शुगर और डायबिटीज ठीक नहीं होगी, शुगर और बीपी ठीक नहीं होगा, लेकिन किडनी से हम हाथ धो बैठेंगे। और एक पैथी ये है कि ऐसे आप अपनी दिनचर्या रखिए कि कभी आप बीमार मत पड़िए। आप सुबह उठिए, मैं एक निवेदन करना चाहूँगा, जो लोग इसको सुनेंगे तो आपके माध्यम से, तो उन लोगों से एक स्वस्थ दिनचर्या के लिए मैं लोगों को बोलता हूँ। कभी कभार अपवाद होता है, जैसे हम ही इस समय बाहर आए हैं, दूसरे जगह पे आए हैं, तो अधिक घूमना, अधिक टहलना, चीज़ों को देखना जानना, ये हो जाता है। लेकिन सामान्य तौर पे एक व्यक्ति की दिनचर्या आयुर्वेद के अनुसार अगर रखी जाए तो बहुत बड़ा जीवन में लाभ मिलेगा कि हम सुबह उठें, अगर तांबे का हमारे घर में कोई बर्तन है, तांबे का कोई पात्र है, तो रात में उसमें हम जल भर दें, उसके बाद उसको हम सुबह उठ के पी लें। पीने के बाद थोड़ी देर बाद पाँच दस मिनट बाद हम शौच के लिए जाएं, फिर वो होने के बाद दस पंद्रह मिनट बाद हम योग कर लें, थोड़ा योग कर लें, प्राणायाम कर लें, सूर्य नमस्कार कर लें। सूर्य नमस्कार के फायदे कोई संसार में एक ऐसा कोई डॉक्टर या कोई वैज्ञानिक दिख जाए जिसने सूर्य नमस्कार के बारे में भर भर के बड़ाइयाँ ना की हो, लेकिन हमारी निगाह में सूर्य नमस्कार क्या है? कुछ नहीं।
हम्म।
हमारी निगाह में जिम को बिल्कुल ये बता दिया गया कि भाई जिम स्टेरॉइड लेके, जैसा आपने भी कहा, स्टेरॉइड लेके और बाद में फिर लगभग लगभग बहुत जितने लोगों को मैं जानता हूँ जो कि बड़े स्तर पे प्रदर्शन किए, अच्छा रहा, उनकी उपलब्धियां अच्छी रही, उसका स्वागत है, लेकिन बाद में कितना साइड इफेक्ट होता है, कितना नुकसान होता है कि वो लोग ये कहते हैं कि अगर ऐसा ना किए होते उस समय तो ज़्यादा अच्छा रहता। इतना फेमस होने से अच्छा है कि आज हम कम से कम स्वस्थ तो रहते।
ठीक बात है। तो क्या कहीं ना कहीं आप योग को बेटर मानते हैं? और योग का क्या कोई पर्सनल अनुभव है आपका योग को लेकर जो आप शेयर करना चाहें?
जी हाँ, जी हाँ, जी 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 जी, बहुत बहुत आपने अच्छी बात कही। मैं पूना में था, मैं रक्षा मंत्रालय में हूँ, तो मेरी ड्यूटी पूना में थी। तो उस समय क्या हुआ कि हमारे पूर्वजों ने कहा है, हमारे पूर्वज हमको बहुत अच्छी बातें बता गए। देखिए, जिम में ये बातें नहीं बताई जाती, आप एक्सरसाइज करते रहिए, बीच में पानी पीते जाइए, आपकी शरीर बिल्कुल गर्म है, आप पानी पीते जाइए, ये स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है।
हम्म। हम्म।
आयुर्वेद ये कह रहा है, चाहे जितना आप रिसर्च कर लीजिए, पक्का है कि ये चीज अच्छी नहीं मानी जाएगी। अगर आप खूब दौड़ रहे हैं, खूब भाग रहे हैं, दो चार मिनट थोड़ा सा बैठ के तसल्ली ले लीजिए, तब उसके बाद आप फिर जल ग्रहण करिए।
हम्म।
हम क्या करते थे बचपन में, एक वही जो देश के लिए अभिशाप रहा है क्रिकेट, वही मेरे लिए भी अभिशाप बन गया। आपने जी मेरा अनुभव पूछा तो मैं बता रहा हूँ, मेरे लिए भी क्रिकेट अभिशाप बन गया।
जी।
दस से चार बजे तक विद्यालय रहता था हमारा, सरकारी विद्यालय के पढ़े लिखे लोग हैं हम, तो हम लोग नौ बजे भाग जाते थे।
जी।
एक मैच पहले खेल लेते थे सुबह, एक मैच लंच में खेल लेते थे और एक मैच चार से पांच भी खेल लेते थे और भाग भाग के पानी पीते थे क्योंकि खाना खा के तो जाते नहीं थे।
जी। जी। हम्म।
तो क्या हुआ कि उससे जो है शरीर को बड़ा नुकसान हुआ।
हम्म।
जैसे कि आप देखेंगे कि अगर लैंप जल रही है, जो बचपन में जिन लोगों ने पढ़ाई किया होगा लैंप में, लालटेन में, अगर वो जल रही है, हम पढ़ रहे हैं, धोखे से अगर पानी उस पर पड़ गया तो शीशा चटक जाएगा, फूट जाएगा, क्योंकि वो गर्म है और आप जबरदस्ती उसको ठंडा कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
थोड़ी देर रुक के लैंप को बुझ जाने दीजिए, तब उसके बाद अगर आपको धुलना है तो पानी आप डालिए।
जी।
ये तरीका रहा, लेकिन हमने इसका विपरीत कार्य किया कि भाई दौड़ते रहे, भागते रहे, पानी पीते रहे। इससे क्या हुआ कि हमारी आइसनोफिल बढ़ गया, जो कि डब्ल्यू बी सी के एक पार्ट है, श्वेत रक्त कणिकाओं का, जो कि वन टू मैक्सिमम सिक्स परसेंट होना चाहिए, वो हमारा हो गया बानवे प्रतिशत।
हम्म।
हमने वहाँ में आर्म फोर्सेस मेडिकल कॉलेज जहाँ हम ड्यूटी करते थे, ए एफ एम सी, वहाँ पे हमने चेक कराया, क्योंकि वो आर्मी का मेडिकल कॉलेज था। तो चेक कराया तो जब बानवे प्रतिशत बढ़ा हुआ दिखाई दिया तो डॉक्टर ने बोला, डॉक्टर पुनीत गर्ग जी थे, लेफ्टिनेंट कर्नल थे, उन्होंने कहा कि नहीं भाई रिपोर्ट गलत हो गई, फिर से जाके चेक करा लो, इतना नहीं होता है ऐसा।
हम्म।
हम गए, फिर से हमने चेक कराया, फिर से बानवे प्रतिशत। अरे वो बोले बैठो बैठो, आपको तो मतलब आपकी तो लाइफ बिल्कुल खत्म हो जानी चाहिए, मतलब बानवे प्रतिशत आइसोफिल, बताओ इतनी बुरी स्थिति है। क्या हुआ कि उन्होंने हमको कई डी सी वगैरह कई ऐसी दवाइयाँ आती हैं, डाईथाइल क्लोराइड का कुछ आ, कोई कई फार्मूले, उन्होंने कई दवाइयाँ हमको लिखी। उसी समय संयोग से ऐसा हुआ कि पूना में रामदेव बाबा आए और जो हमें समस्या रही, मैंने जाकर भेंट किया, क्योंकि मैं इन चीज़ों का प्रचारक रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं मुझे एक अवसर मिल गया कि वहाँ के कुछ जो प्रबुद्ध जन थे उन्होंने मुझे मिलवाया।
जी।
कि बात ये हुई थी कि देश के लिए कौन व्यक्ति कुछ करना चाहे, अगर हम कहें, रामदेव बाबा जी से पूछ रहे थे कि अगर हम कहें तो कौन व्यक्ति हैं जो भारतीयता के लिए सब कुछ छोड़ छाड़ के हमारे साथ लग सकते हैं, तो हमने उसमें अपना नाम दिया। तो बड़े प्रसन्न हुए, उन्होंने कहा अगर ऐसी आवश्यकता कभी पड़ी तो हम ऐसे ऐसे इस क्षेत्र से सौ, इस क्षेत्र से पचास ऐसे बच्चों को लेंगे। तो हमने अपना नाम, और चूंकि वयस्क हो ही चुके थे अठारह प्लस, तो इसलिए उसमें कोई दिक्कत नहीं थी।
जी।
तो बड़ा वो प्रसन्नता जता के उन लोगों से मुलाकात किया उन्होंने, हमने अपनी उनको दिक्कत बताई, तो उन्होंने हमको सलाह दिया कि जैसे दही है, आयुर्वेद के अनुसार आप खाइए, दही हमेशा जीवन में दोपहर में खाना चाहिए, फल हमेशा प्रातःकाल खाना चाहिए, और दूध भोजनांते पिबे दुग्धम रात्रि काले, रात्रि के समय। ये हमारे ऋषि मुनि बता के गए हैं। विश्व का कोई भी डॉक्टर अगर ये बता दे कि नहीं भाई आपका पेट ज्यादा अच्छा रहेगा अगर आप सुबह पिएंगे, नहीं, सुबह आप अगर दूध पीजिएगा तो चूंकि जब तक उम्र है, जब तक आप में लड़कपन है, बहुत भाग दौड़ कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, पच जाएगा, परंतु आगे चल के वो पेट खराब करेगा। उसका उचित समय शाम को है।
जी।
भोजनांते पिबे तक्रम मध्यकाले, मध्यकाल मतलब दोपहर, उस समय आपको छाछ, लस्सी, दही जो भी है वो पीना चाहिए, और जो फल है इनका सेवन प्रातःकाल करना चाहिए। हमारे ऋषि मुनियों ने ऐसा बताया, उन्होंने कहा क्या तुम ऐसा करते हो? तो मैंने कहा नहीं ऐसा तो नहीं हो पाता, दही जब बनाया खा लिए। तो इस तरीके से क्या हुआ कि मैंने अपनी जीवन शैली बदली, खाने पीने का तरीका बदला, योग शुरू किया, दो दो घंटे ढाई ढाई घंटे योग किया।
हम्म।
आज भी मुझे याद है, मेरे पास रिपोर्ट इसीलिए मैंने रख ली है कि शायद हो सकता है जीवन में गौरव के साथ लोगों को ये चीज़ दिखा पाऊँ।
हम्म।
बानवे से बत्तीस, बत्तीस से छब्बीस, छब्बीस से छः, छः से चार, आज भी लगभग लगभग वो बिल्कुल अस्थायी अवस्था में। एक रुपए की मैंने दवा नहीं खाई, एक रुपए की, केवल योग किया,
जी।
जी।
उचित तरीके से खाना पीना खाया, सूर्य नमस्कार किया और आयुर्वेदिक जो अन्य कई ऐसे उपचार हैं कि हाँ भाई डब्ल्यू बी, डब्ल्यू बी सी की इस पार्ट की बढ़ोतरी में ये चीज़ खाना चाहिए, कई ऐसे आयुर्वेदिक थोड़ा सा औषधियों का सेवन किया, हो गया।
हम्म। हम्म। जी।
तो इसमें योग की भी भूमिका है क्योंकि मैंने योग भी किया और मैंने एक भी रुपए, जैसा आपको बताया, एक भी रुपए की मैंने जो दवाई मेरे डॉक्टर साहब ने, लेफ्टिनेंट जनरल साहब ने जो मुझे सजेस्ट की थी, वो मैंने एक भी दवाई नहीं ली, क्योंकि मुझे पता था कि कहीं ना कहीं उसका अन्यत्र नुकसान होगा।
जी। जी।
तो ये मेरा योग का निजी फायदा है। बाकी तो योग के फायदे देखने के लिए संसार में बी के एस अयंगर जी, रामदेव बाबा जी से भी बहुत पहले बी के एस अयंगर अमेरिका तक में योग कराते थे। बड़े बड़े लोग न्यूजीलैंड में कितने भारत के लोगों ने योग कराए हैं। तो लेकिन इसको मैं जोड़ना चाहूंगा जो आपने कहा कि साजिश, साजिश और गुलामी का प्रभाव, ये ऐसा है कि योग जब तक हम अभी आज के 20 साल पहले अगर हम योग करने कहीं बैठ जाते थे तो लोग हमको पाखंड की निगाह से देखते थे कि इनको देखो मतलब कोई पाखंडी व्यक्ति हैं। कहीं अगर हम कहीं बैठ के अगर हम अपना फालती मार के बैठ गए, पद्मासन में बैठ गए, अनुलोम विलोम या कपालभाति करने लगे, 15 20 25 साल पहले इसको अच्छी निगाह से नहीं देखा जाता था। जब वो योग योगा बन के आया, जब उसमें अंग्रेजों का ठप्पा लग गया, सोचिए आपकी मानसिक रूप से हम कितने गुलाम हैं। फिर उसके बाद हमने योगा शुरू किया। अब तो पार्क में बड़े बड़े लोगों की, अब तो वो एडवांस होने का प्रतीक बन गया कि भाई योग कर रहे हैं तो मतलब बड़े पढ़े लिखे लोग होंगे। और एक समय योग करने वाले लोगों को जाहिल की दृष्टि से देखा जाता था।
जैसा हमने बताया कि योग जब योगा बन के आया तो हमने उसकी इंपॉर्टेंस को समझा।
जी। जी, जी, जी।
तो जैसे कि मैं शायद आप इससे बातचीत के दौरान समझ रहा था कि कहीं ना कहीं योगा का पेटेंट भी विदेशों में होने वाला था और हमारी मोदी सरकार का जो एफर्ट रहा कि उसको एक इंटरनेशनल योगा डे बनाया गया।
जी, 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 बिल्कुल सही आपने कहा। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, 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 बहुत सराहनीय कार्य रहा वो कि वहाँ पे हमने उसको प्रस्ताव संयुक्त राष्ट्र संघ में उठाया।
जी।
और ये बड़े गर्व की बात है कि आज तक के इतिहास में, यूनाइटेड नेशन की आज तक की हिस्ट्री में सबसे अधिक मत, सबसे अधिक समर्थन इसी प्रस्ताव को मिला था। सबसे ज़्यादा देशों ने इस पर एकजुटता जताई कि नहीं भाई योग डे होना चाहिए और वो जो भी आप कहिए, भारत जो बोले इक्कीस जून है, जो भी है, योगा के लिए एक इंटरनेशनल डे घोषित किया जाए।
हम्म।
बड़े गौरव की बात रही। इसमें सबसे बड़ा प्रभाव मैं राजनेताओं का नहीं मानता हूँ। बाबा रामदेव जी ने योग का पर्याय, योग अगर बोलिए तो कहीं ना कहीं मन मस्तिष्क में रामदेव बाबा दिख जाते हैं, और रामदेव बाबा बोलिए तो कहीं ना कहीं योग दिख जाता है। तो मूल इसके जो भाई प्रचारक रहे, जो मतलब बाकी तो बहुत लोग हैं, बहुत लोगों का योगदान, ये तो भारतीय संस्कृति ये तो अनादिकाल से चली आ रही है, परंतु वर्तमान परिस्थिति में भले ही उसकी जो गूढ़ तत्व हैं वो तो हम उसका पालन अभी भी शायद नहीं कर पाएंगे, वो तो बहुत दूर की बातें हैं, क्योंकि जब किसी क्षेत्र में आप अंदर जाते जाएंगे तब जाके आपको उसका पूरा रस मिलेगा।
हम्म।
हमें अगर घी का निर्माण करना है, मैं हमेशा लोगों को कहता हूं कि लोग तुरंत बस योग का फायदा देखना चाहते हैं, तुरंत कि भाई योग का फायदा दिखाइए। आप ये नहीं समझते हैं कि दूध है, उस दूध को पहले जामन डाल के उसको दही बनाया जाता है, पहले उसकी प्रकृति पूरी बदल दी जाती है।
फिर दही से जो उसके ऊपर आ जाता है, जो उसकी मलाई रहती है, उसको निकाल के फिर उसको मथा जाता है।
हम्म।
फिर मथने के बाद जो मक्खन निकलता है उसको आग में जलाया जाता है, तब जाके कहीं घी निकलता है।
हम्म।
योग शब्द इतना आसान नहीं है। योग तो योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण है। योग तो मतलब बिल्कुल हमारी संस्कृति की मूल चेतना है। योग बहुत बड़ी चीज है। हम लोग तो केवल शारीरिक लाभ के लिए उसकी बात कर रहे हैं। योग तो आत्मा से आत्मा परमात्मा को जोड़ने का माध्यम है, जो कि बड़े अर्थों में है।
हम्म।
हम लोग वहां तक ना जाए ना, हम लोग इतने मतलब धर्म के हम लोग बहुत मतलब हम लोग अधिकृत रूप से मतलब प्रचारक हैं।
इतने ज्ञानी नहीं है। जी जी
हाँ, ये सत्य है कि योग बहुत बड़ी चीज है और योग का जो रास्ता है वो ईश्वर में अपनी आत्मा को विलीन करने का नाम है। परंतु जो उसका भौतिक फायदा है, जीवन में हमें क्या लाभ मिलेगा, जीवन में हम स्वस्थ रहेंगे, तो वो ये योग की पद्धति है।
जी। बालेश जी, क्या ये भी आप मानते हैं कि ये जो वेस्टर्न पश्चिमी इन्फ्लुएंस जो हमारे ऊपर है वो हमारे खान पान तक, हमारी किचन तक पहुंच गया, हम शाकाहार से मांसाहार की तरफ पूरे तरीके से बदल गए, इस पर आपकी क्या एक्सपीरियंस रहा है?
जी। बहुत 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 आपने अच्छी बात उठाई। मैं सबसे पहले इस विषय में अपने गुरु जी को, मेरे गुरु जी जी आज जो भी हैं उन्हीं की कृपा से हैं, परम संत बाबा जय गुरुदेव जी महाराज, मथुरा में उनका आश्रम है। जीवन में उन्होंने करीब बीसियों करोड़ लोगों को, बीसियों करोड़ लोगों को शुद्ध शाकाहारी बनाए।
जी।
देश के बाहर भी, नेपाल में, मॉरिशस में, अमेरिका में, कई एक देशों में संगतें हैं कि जहां लोग जो कल तक बिना अखाद्य वस्तुओं की जिनका भोजन पूरा नहीं होता था, अब वो धीरे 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 उन चीज़ों का त्याग कर रहे हैं। तो कहने जी जी, मैंने उसके लिए अखाद्य वस्तु का प्रयोग किया क्योंकि भारतीय संस्कृति में जो तामसिक चीज़ें हैं उनको अखाद्य माना गया है।
अखाद्य वस्तु कहा आपने बोला। हम्म।
तो सबसे बड़ा जिसमें तमस है वो मांस में, जो कि एक दो तमस वो केवल हमारी आ, हमारी आंतों के लिए, पेट के लिए नुकसानदेह नहीं है, वो हमारी करुणा के लिए, नैतिकता के लिए, दया के लिए, उनके लिए भी तो नुकसानदेह है।
हम्म।
अरे भाई, कौन से ऐसे महापुरुष होंगे कि जो त्याग की बात करें, करुणा की बात करें, महात्मा बुद्ध हो, महावीर स्वामी हो, या हमारी संस्कृति के महापुरुष हो, राम भगवान हो, कृष्ण भगवान हो, किसने ऐसा किसी को सुझाव दिया कि भाई किसी जीव का वध करके और उसको खाया जाए, उसको अपने पेट भरने का जरिया बनाया जाए। भगवान ने इतनी अच्छी चीज़ें दी हैं हमारे किचन में जो कि हमारे लिए बड़ी लाभदायक हैं।
जी।
हमारे लिए मेवे हैं, सूखे मेवे हैं, कई तरीके के अनाज हैं, कई तरीके की सब्जियां हैं, जिसके आधार पर कि हम अपना जीवन बिल्कुल स्वस्थ रह सकते हैं और बिल्कुल हल्का भोजन है ये।
हम्म।
मांसाहार का ऐसा नहीं कि कोई धार्मिक पक्षी है, मांसाहार स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक है। डॉक्टर अब्दुल कलाम जी ने जब इसको समझा तो उन्होंने जीवन भर के लिए मांसाहार का त्याग कर दिया था।
हम्म।
लाल बहादुर शास्त्री जी के घर में बहुत मांसाहार का प्रयोग होता था। जब उन्होंने भारतीयता को पढ़ा, उसको अनुभव किया कि नहीं भाई ये कितना तामसिक है, इसको खाने से मतलब कितनी मन में तामसिकता आती है, धीरे धीरे उन्होंने इसका त्याग कर दिया। महात्मा गांधी ने इसके बारे में क्या कहा, बेंजामिन फ्रैंकलिन ने क्या कहा, वो भी सब शाकाहारी लोग थे। अल्बर्ट आइंस्टीन ने इसके बारे में कहा कि भाई शाकाहार ही मानव के लिए बिल्कुल उपयोगी है, वो लोग बिल्कुल शुद्ध शाकाहारी थे। और भारत की इस विचारधारा को बहुत वो आदर के साथ देखते थे कि नहीं भाई भारत ने जो लोगों को ये बताया है बात कि ऐसा नहीं कि जो मन चाहे खा लो, इसी को कहते हैं स्वच्छंदता। अब जो हम विदेशों से सीख रहे हैं, जो हमारा मन है वो हम खाएंगे, तुम होते कौन हो?
हम्म।
जो हमारा मन है हम वो खाएंगे, जो हमारा मन है वो पहनेंगे, जो हमारा मन है हम पिएंगे, वो स्वास्थ्य के लिए लाभदायक ही नहीं, ये आप हमें मत बताइए। और उधर विद्यालय बता नहीं रहे, मैंने आपसे पहले बताया नैतिक शिक्षा हट गई, माता पिता बताने के लिए तैयार नहीं क्योंकि उनके पास समय नहीं है। बच्चे का क्या भविष्य होगा आखिरकार, तो भारत में उसको बुराइयां दिखेंगी ना।
जी जी।
यही बात।
बालेश जी, पाइथागोरस कुछ समय पहले हम बात कर रहे थे, तो हमने ये पढ़ा है कि पाइथागोरस तो विदेशों की देन है, क्या ये सच है?
जी बिल्कुल बिल्कुल सही। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। ऐसा हुआ कि जब हम लोग पढ़ते थे विद्यालयों में तो हमें बड़ा आश्चर्य होता था एक बात देख के कि ठीक है, अगर आपने इसको पाइथागोरस थ्योरम ही लिखा है लिखिए, हमने तो कोई ऐतराज नहीं जताया, ब्रैकेट में ये लिख के क्यों देख दे रहे हैं भाई कि इसको बौधायन प्रमेय भी कहा जाता है। तो कहीं ना कहीं मन में उत्कंठा जगी कि जरा ये देख लें बौधायन पहले हुए कि पाइथागोरस पहले हुए।
जी।
तो भाई जब ये देखा गया तो बौधायन हमारे बहुत पहले के हैं, ब्रह्मगुप्त हमारे बहुत पहले के। जी आखिर जीरो, आइंस्टीन कह रहे हैं कि अगर भारत जीरो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ के आगे अगर भारत न बढ़ता तो पूरे विश्व की वैज्ञानिक प्रगति का कोई मतलब नहीं है, कुछ मतलब नहीं। उन्होंने कहा कि दुनिया में जितनी भी विज्ञान है सब भारत की वजह से, क्योंकि भारत में ही plus into plus equal to plus होगा, plus into minus equal to minus होगा, minus into plus equal to minus होगा, plus into plus equal to plus होगा। ये सब मतलब सिद्धांत जो रहे, अनंत की खोज, अनंत की खोज भारत ने, जीरो की खोज भारत ने, दशमलव की खोज भारत ने।
जी।
आखिर भारत में क्या नहीं है? भारत में लोगों ने बता दिया कि भाई तीन लाख और कुछ हजार किलोमीटर दूरी चंद्रमा की पृथ्वी से है।
जी।
उस समय में हमारे आर्यभट्ट जी ने बता दिया। आज कोई संसार का वैज्ञानिक उसको गलत नहीं ठहरा रहा है। तो आखिर कुछ तो हमारे पास वैज्ञानिक पद्धति रही होगी। अगर हमने नौ ग्रह बता दिए, नौ ग्रह बता दिए कि नौ ग्रह होते हैं, तो मेरे पूर्वज कहाँ जाते थे? कहीं कोई दूरबीन तो थी नहीं उनके पास, कोई ना कोई तो ऋषि मुनियों का कुछ ज्ञान रहा होगा कि जिसके आधार पर उन्होंने कहा नहीं भाई नौ ग्रह हैं, नौ ग्रहों की पूजा होती है।
हम्म।
आज भी नौ ग्रहों की पूजा होती है लोगों के घर में पूजा पाठ में।
जी।
कितनी बड़ी बात है, हम नौ ग्रह की पूजा कर रहे हैं।
हम्म।
और 108 गिनती आप देखिए, 108 का जो गिनती का रहस्य है वो समझ लीजिए कि आदमी की सांसों से दिल की धड़कन कितने बार धड़कती है, और ऐसे विभिन्न पवित्र कार्यों का जो जोड़ रहेगा या गुणा रहेगा, भाग रहेगा, वो 108 पे आएगा। 108 इतनी पवित्र गिनती, आखिर हमारी पूजा पद्धति में 108 माले में 108 ही मन के क्यों हो गए? ये ये हमारे ऋषि मुनियों ने जान लिया। और इसका वैज्ञानिक महत्व क्या है, आप लोग बता रहे हैं कि वास्तव में 108 बहुत अद्भुत संख्या है।
हम्म।
तो इसलिए मेरे कहने का मतलब यही है कि भाई हमारी ये ज्ञान पद्धति रही है, उसको हमने जबरदस्ती, चूंकि औद्योगिक क्रांति जब हुई तो कागज का आविष्कार इंग्लैंड में हुआ, कागज का। हमारे देश में एक महानता रही है कि हमने कोई चीज खोज दी पर अपना नाम हम उसमें नहीं लगाते हैं।
हम्म।
हमने कोई चीज खोज दी, मानवता के कल्याण के लिए वो चीज चलती रहे, लोग उसका लाभ प्राप्त करते रहे।
हाँ, उस पर पेटेंट करके उस पर प्रभुता हमने नहीं जमाई।
नहीं, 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 प्रभुता जमाने का कार्य हमारा नहीं रहा है। वो तो विवश हो कि अब योग को ऐसा करना पड़ा। ये तो आज की परिस्थितियां ऐसी बनी कि अगर हम उसको ना करते तो उसको कई देश उसको पेटेंट करा लेते।
जैसे कुछ नीम की दातुन पर भी आ, कुछ ऐसा हुआ,
जी, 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 नीम की दातून पे कई देशों ने उस पर अपना पेटेंट लेने का प्रयास किया। उन्होंने ये प्रूव करने का प्रयास किया कि नहीं भाई, नीम की दातून जो है बड़ी महंगी है और हम इसका बड़ा वैज्ञानिक लाभ देख रहे हैं, इसको हम अपने नाम से अधिकृत कर रहे हैं। बाद में ये बोला गया कि भाई भारत के कुछ वैज्ञानिकों ने सवाल उठाया कि नहीं भाई ऐसा है कि इसका मूल उद्गम स्थल कहाँ है, जरा चेक करके बताइए कि आपके यहाँ है कि भारत में है। नीम का उपयोग तो भारत में हमेशा होता रहा। आपको बताऊं कि जो नुकसान करने वाली चीजें जैसे आलू है, आलू डायबिटीज में नुकसानदेह, आलू ब्लड प्रेशर में नुकसानदेह, आलू मोटापे में नुकसानदेह, जितनी और लेकिन आलू भारत का नहीं है। अगर आप भारतीय परिवेश के फल और भारतीय परिवेश की सब्जियां, भारतीय परिवेश के अनाजों का अगर आप प्रयोग करेंगे तो समझ लीजिए कि आपके स्वस्थ रहने की संभावना अपेक्षाकृत बहुत अधिक होगी। नुकसानदायक चीजें, अब आप देखिए, अभी आपने कुछ देर पहले कहा था कि किचन तक में हमारी गुलामी पहुंच गई, ये बिल्कुल सत्य है। अब हम पिज्जा, मैगी, बर्गर खा रहे हैं, चॉकलेट खा रहे हैं, चिप्स खा रहे हैं।
चिप्स खा रहे हैं आलू की इंपोर्टेड।
अब इस पे हमारे जो आदर्श हैं, राजीव दीक्षित जी, जिनके बारे में अभी हम विस्तार से बात करेंगे, तो उन्होंने एक बात बताई थी आज के 25 साल पहले कि मैगी में पारा की जो मात्रा है लेड की, वो स्वास्थ्य के लेवल से बहुत ज्यादा है, टेस्टी बनाने के लिए केवल नमक की मात्रा बहुत ज्यादा है, ये उन्होंने पच्चीसों साल पहले बताया था। पता नहीं किस वैज्ञानिक ने आज के 2-3 साल पहले उठाया इस बात को, तब जाके कई महीने तक मैगी प्रतिबंधित रही। उसके बाद फिर उसको सुधार करके पच्चीसों साल तक आपने जिन लोगों का नुकसान किया, क्या उसकी भरपाई आप कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। राजीव दीक्षित जी ने कहा, लोगों ने ज़्यादा उस समय भाई सोशल मीडिया भी नहीं थी, लोग ज़्यादा सुन नहीं पाए, जिन्होंने सुना उन्होंने विरोध किया और उसके बाद वो चीज़ें चलती रहीं। और बाद में भी कुछ दिन पहले रिसर्च में चीज़ सिद्ध हुई कि नहीं भाई ये तो पारा की और नमक की मात्रा बहुत खतरनाक स्तर पे है, और बाद में फिर उस पर प्रतिबंध लगाया गया। तो कहने का मतलब ये कि जब हमारे देश में दाल चावल जैसा अच्छा भोजन, सब्जी रोटी और तमाम हमारे यहाँ ऐसे ऐसे भोजन है कि जिनको आप त्वरित रूप से जिनको निर्मित कीजिए और तुरंत भोजन करिए। हमारी संस्कृति में कहा गया है कि भोजन बनाने के 40 मिनट के अंदर भोजन कर लेना चाहिए, नहीं तो जो उसके गुण हैं वो गुणों का धीरे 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 उसमें क्षय होने लगता है, कमी आ जाती है।
जी। जी।
आप लोग एक खाने को चार चार पाँच पाँच दिन उसको पैक करके लपेट के रखे हैं, बाद में आप उसको गर्मा के ओवन जैसी नुकसानदायक पद्धति से उसको आप गरमाएंगे और उसको खिला देंगे।
जी। जी, पहले फ्रिज में ठंडा करते हैं, फिर उसको ओवन में उसको गर्म करते हैं।
हाँ बिल्कुल, जैसा कि जैसा कि मैंने अभी बताया कुछ देर पहले कि जब आप उसको दोनों चीज करेंगे, ठंडा भी करेंगे बाद में गर्म करेंगे, बहुत हानिकारक उसमें रसायन उत्पन्न हो जाएंगे।
<laughs> जी। जी।
लेकिन हम लोगों को बस
कितनी जरूरी है इस बात के बारे में जागरूकता होना।
जी, मुझे लगता है कि शायद आज की बात अगर हम लोग मूल ये कहें तो ये अतिशयोक्ति नहीं होगी। मूल यही है आज की बात का कि कम से कम अपना स्वास्थ्य बचाइए। अगर आप भारत का गौरव जानना चाह रहे हैं, मानना चाह रहे हैं, उसको प्रचारित करना चाह रहे हैं, कोई कार्य करना चाह रहे हैं, तो आपको स्वस्थ रहना होगा।
जी।
और स्वस्थ आप तभी रहेंगे जब आप भारतीयता के अनुसार भोजन पानी करेंगे।
जी जी।
तो इसलिए सबसे परम आवश्यक है कि हम अपना भोजन सुधार करें, आलस्य में ना पड़े, परिश्रम करें, थोड़ा सा खाना हम बनाएं। और उसमें भले दाल चावल के लिए देखिए एक रिसर्च आया है दाल चावल के लिए कि जब दाल चावल दोनों खा, बस समय है। मेरे ऋषि मुनियों जैसा वैज्ञानिक कोई नहीं, कोई अंग्रेजी डॉक्टर आज तक नहीं बोला कि दाल किस समय खानी चाहिए। पूरे संसार का कोई वैज्ञानिक ये नहीं बोला होगा कि दाल किस समय खानी चाहिए, लेकिन मेरे ऋषि मुनियों ने बता दिया कि दाल किस समय खानी चाहिए। दाल कभी भी रात में नहीं खानी चाहिए, क्योंकि रात में हमारी शरीर में प्रोटीन का पाचन कम हो जाता है और दालों में भर भर के प्रोटीन होती है।
जी।
कोई दुनिया में कोई पद्धति, कोई वैज्ञानिक वो बातें नहीं बता पाएगा जो हमारी संस्कृति के लोग बता देंगे, जो हमारे ऋषि मुनि बता देंगे भैया खड़े होके पानी मत पियो, वो नुकसान करेगा। अगर हम उन बातों को माने तो आगे चल के पैर की विभिन्न समस्याओं से हम बच सकते हैं।
आपकी बातों से ऐसा लग रहा है कि जो हमारे ऋषि मुनि जानते थे या जो हमारे कल्चर जिन चीजों पर बेस्ड है वो बहुत ही साइंटिफिक है।
जी।
वो सिर्फ और सिर्फ एक ऐसे ही कोई ऐसा नहीं है कि अनसाइंटिफिक हो या उसमें कुछ है ना वैज्ञानिक बातें ना हो।
जी, बहुत अच्छी आपने बात की। मैं इसमें बात जोड़ना चाहूँगा कि हमारे यहाँ क्या किया गया, जैसे समय काल परिवेश बदला तो लोगों की बता दिया गया कि भैया नहा के और तभी खाना खाइए आप, खाना खा के मत नहाइए। तो बोला क्यों? तो गांव के लोग इतना ही कह देंगे, बोलेंगे भैया पाप होता है, पाप।
हाँ।
और आप अभी नए पचासों अनुसंधान हो चुके हैं, अगर आप खाना खा के तब स्नान करते हैं आपको 112 तरीके के रोग होते हैं।
हम्म।
लेकिन हमारे ऋषि मुनियों ने कहा नहीं भाई, पहले स्नान करिए तब भोजन करिए। लेकिन हमको अपनी पद्धति ठीक है, कम से कम मैं अपने पूर्वजों को महान मानता हूं कि ठीक है, उनको कारण नहीं पता था पर कर तो रहे थे, मूल चीज तो करना है ना। हमारे पूर्वजों को हम आज आज अपने पूर्वजों को आ, मतलब हम कमी की दृष्टि से देखते हैं कि नहीं, मतलब उनमें कमी रही होगी, उनमें कमी निकालते हैं। वास्तव में जितना स्वस्थ उनका जीवन था, जितना अच्छा उनका रहन सहन था, जिस तरीके का सामाजिक परिवेश था उस समय, जिस तरह लोग एक दूसरे के काम आते थे, वो सब चीज़ें अब नहीं रही। अब तो ऐसी स्थिति है कि ना पड़ोसी पड़ोसी का नाम जानता है, ना पड़ोसी पड़ोसी के काम आ रहा है, पड़ोसी का बच्चा कोई कुछ कर रहा है। अभी हम शायद उस दिन वार्तालाप के क्रम में आपसे बात किए थे कि एक स्थिति वो थी, गुरुओं का इतना सम्मान था कि जब हम छोटे थे, अगर वो एक एक कंचा खेलने का एक सिस्टम था गाँव में पहले, जो कि माता पिता के द्वारा और गुरुओं के द्वारा थोड़ा खराब निगाह से देखा जाता था। अगर कोई बच्चा ऐसे कंचे खेल रहा और अचानक नजर पड़ी कि गुरु जी देख रहे हैं, देखिए उस समय उसका नितांत अपना है, अपने घर में है वो, चार बजे की बाद की बात है, गुरु जी को देखते ही उसके हाथ पैर बिल्कुल कांपने लगते थे, सबको ही पता होगा हर बार। गुरु जी ने ये बात दे, अगर देख ली तो कल गुरु जी कम से कम चार पांच डंडे जरूर मारेंगे इस बात के लिए।
ठीक बात है।
लेकिन अब ना गुरु जी को इतना इंटरेस्ट रह गया कि वो देखें, क्योंकि वो भी व्यापारीकरण में, शिक्षा हमारी व्यापारीकरण में आ गई, और हमारी निगाह में भी गुरु जी का संबंध हमारा केवल उसी आठ घंटे का रह गया बस।
उस समय आप आपसे हमसे कुछ लेना देना, बाकी आप एक सामान्य मानव हैं, एक मानव मैं हूँ, मैं मुझे इच्छा होगी तो मैं कहूँगा गुरुजी इस समय ये मूवी आई हुई बढ़िया, जरा जरा दीजिए, जरा ब्लूटूथ से मुझको दे दीजिए, मैं भी देखूँ, आप अपने उनको देंगे। ये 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 स्थिति हो गई। एक समय ऐसा था कि अगर माता पिता ने कह दिया कि जाओ भाई तुम यहाँ से और खेत में चले जाओ, और खेत ना जाके अगर वो कहीं गुल्ली डंडा खेलने लगा और गुरुजी देख लिए तो गुरुजी वहीं पे पीट देते थे, वहीं पे। ये बचपन में हमने सब झेला हुआ है, मतलब झेला नहीं, मैं तो कहता हूँ कि हमें गर्व है इस बात का कि हमें ऐसे जी ये अधिकार था उनको, ये हमने उनको अधिकार दिया था, हमारे समाज ने दिया था, माता पिता ने दिया था।
जी, ये अधिकार था उनको। जी बिल्कुल बिल्कुल।
अब तो अगर बच्चे को ऐसा किया जाए, अब तो ये स्थिति आ गई कि हम माँ को तू से बोलते हैं, बेटे को आपसे बोलते हैं।
जी। जी।
बेटा हमारे लिए आप हो गया, लेकिन माँ जरूर तू हो गई।
बिल्कुल।
तो अब ये समय आ गया कि नहीं बेटे पे विश्वास किया जाएगा। अगर उसने आके बता दिया कि नहीं भाई गुरुजी ने ऐसे ऐसे जो है हमको डांट दिया, मार दिया, तो मुझे लगता है आजकल निन्यानवे प्रतिशत अभिभावक होंगे तुरंत जाके गुरुजी को डांट फटकार लगा देंगे।
क्या ये जो कल्चरल डाउनफॉल हुआ है इसमें आप हमारी फिल्मों का भी रोल मानते हैं? जिस तरीके से बॉलीवुड सिर्फ और सिर्फ प्यार, मोहब्बत और सेक्स की बातचीत पर ही फोकस करता है, क्या वहाँ भी हम अपने जो हमारा यूथ है, जो हमारे यंग जो लोग हैं, वो उसी को अडॉप्ट करते जा रहे हैं और अपने मूल्यों को, अपनी अपनी सभ्यता को भूलते जा रहे हैं इस पर?
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, आपने एकदम उचित बात उठाई, बहुत अच्छी बात। आपको गांधी जी पे ले चलता हूँ। गांधी जी ने फिल्मों का बड़ा विरोध किया था। गांधी जी ने अपने पूरे जीवन में, जबकि उस समय फिल्में स्टार्ट हो रही थी, ऐसा आदमी जो उस समय भारत का सर्वमान्य नेता रहा हो, सबसे प्रसिद्ध व्यक्ति रहे होंगे, तो मैं उनके किसी विचार से सहमत या सहमत होने की बात नहीं कह रहा हूँ, बस ये कह रहा हूँ कि उस समय वो पूरी तरह से सबसे प्रसिद्ध व्यक्ति थे।
जी।
तो उनको निमंत्रित किया जाता था कि भाई कहीं हमारी कोई फिल्म बन रही, लोग गौरव महसूस करते थे कि भाई गांधी जी को बुलाइए। गांधी जी ने केवल अपने जीवन में एक, एक फिल्म देखी, उसका नाम था रामराज्य। बाकी गांधी जी ने कोई फिल्म नहीं देखी। हाँ, निर्देश जरूर दिया कि ये जो काम आप लोग कर रहे हैं रामराज में तो ठीक है, बाकी अगर उन्होंने कहा मैं फिल्मों का विरोधी नहीं हूं, लेकिन जो आप उसमें विषय वस्तु दिखा रहे हैं, आप वो चीजें दिखा रहे हैं जो भारत की वर्तमान संस्कृति को सूट नहीं कर रही है।
जी।
उन्होंने उस समय क्या दिखाया जो तब से चालीस साल आगे आना था, फिर चालीस साल बाद क्या दिखाया कि जो आज की कंडीशन है, और आज फिल्मों में क्या दिखाया जा रहा है, जो भी गांव की रियलिटी, गांव की हकीकत, गांव का एक बच्चा किस तरीके से पढ़ाई करता है, किस तरीके से कंपटीशन की तैयारी करता है, परीक्षाएं देने जाता है, कितना उसको कष्ट होता है, कहाँ कहाँ भाग दौड़ के परीक्षा देता है, कितना इस महंगाई के ज़माने में उसको कितनी परेशानियां हैं, कितना बेरोजगारी है, इन पे शायद ही कोई पिक्चर बनी होगी। कभी आपने देखा कोई महंगाई पे पिक्चर बने और बेरोजगारी पे बने, इन चीज़ों पे नहीं बनेगी।
जी।
उन वो एक अलग ही लेवल की बातें करते हैं कि जहां आप बस एकदम हिप्नोटाइज जैसे रहिए कि बस आप अपनी समस्याओं को, वर्तमान समस्याओं को भूल जाइए।
भूल जाइए। हम्म।
ये सत्य है कि आदमी के जीवन में आनंद होना चाहिए, उल्लास होना चाहिए। उसके लिए हमारे देश में बहुत व्यवस्थाएं की गई, तरह तरह के पर्व हैं और तरह तरीके के जो है देश समाज में, परिवेश में लोग होते हैं, बड़े लोग होते हैं, हंसी मजाक आनंद और सब लोगों के साथ हमें एक दूसरे के साहचर्य से खुश रहने का मार्ग पूर्वजों ने बताया है। परंतु हम केवल पिक्चर में वो बातें देख रहे हैं। मुझे नहीं लगता कि अगर सौ पिक्चरें बनती हैं तो उसमें से पंचानवे के करीब जो है उनका कोई आज के जीवन से या हम कैसे अपनी आज की लाइफ को बेटर कर सकते हैं, इसका कोई उसमें उल्लेख नहीं होता है।
कोई लेना देना नहीं है। <laughs> नहीं है जी।
और वो लोगों का तीन घंटे का समय, एक विद्यार्थी का तीन घंटे का समय, बंदा पढ़ाई करता है, इलाहाबाद में तैयारी कर रहा है, लेकिन भाई अब एक एक दबाव है, मतलब जो उसका समाज है विद्यार्थियों का कि अरे यार वो नई पिक्चर है तुम नहीं देखे हो, तुम नहीं देखे हो, तुम तो पिछड़े हो गए।
ठीक बात।
मतलब बताओ हम लोग तो ये छह दिन पहले देख चुके हो, तुम अभी तक नहीं देख पाए हो, किस काम के आदमी हो भाई?
जी।
तो ये एक ऐसा, और हम तो अपने जीवन में, हाँ जैसे एक बात रही कि किसी को कुछ कहिए तो उसके पहले उसका पालन करिए। हमने अपने जीवन में सिल्वर स्क्रीन कैसी होती है, रजत पट कैसे होता है, हमको मालूम नहीं। हमने कभी जीवन में थिएटर नहीं देखा, क्योंकि हमने ये चीज़ देखा था कि भाई वो लोग क्या कर रहे हैं कि जो हमारे देश की आवश्यकता, हमारे देश की आवश्यकता है शिवाजी महाराज, महाराणा प्रताप, गुरु गोविंद सिंह जैसे जिन महापुरुषों को हमने भी नाम लिया।
अच्छा।
रामानुजम की पे एक फिल्म बनी थी दक्षिण भारतीय थी, मैंने उसको जरूर देखा, बहुत अच्छी बात है। आप लेकिन एक हज़ार फिल्म बनाएंगे तो एक रामानुजम पे बना देंगे। आप ऐसी ऐसी चीज़ों को लाइए आगे। भारत इतना बड़ा देश, इतनी विभिन्नताओं का देश है कि यहाँ हजारों तरह के आदर्श हैं, हर क्षेत्र में आदर्श हैं, आप उनको उठाना नहीं चाहते। प्रोफेसर हार्डी ने रामानुजन के बारे में क्या कहा था, कितनी बड़ी प्रतिभा माना उनको, कितना उनको आदर किया, उस समय के सबसे बड़े जो गणितज्ञ माने जाते थे अंग्रेज, लेकिन आपने उनको क्या सम्मान दिया? कहीं उनके नाम पे कोई चौक या कोई स्टेडियम कुछ देखा आपने? नहीं दिखेगा जल्दी, सामान्य तौर पे नहीं दिखेगा।
जी।
जो मैंने अभी कुछ देर पहले आपको कहा था कि एक तो गुलामी का प्रभाव, और फिर उसके बाद हम स्वयं कितना कटे हुए हैं, सत्तर साल का जो हमारा तंत्र रहा है वो वास्तव में सत्तर साल में मैं केवल किसी एक सरकार का निशा को ये नहीं कर रहा हूँ, आज तक की मैं स्थिति बता रहा हूँ कि भारतीयता को हमेशा उपेक्षित किया गया है, हमेशा से भारतीयता उपेक्षित रही है।
जी। क्या आप ये मानते हैं कि ये कुछ कुछ बदल रहा है अब? थोड़ा बहुत लोग इस बारे में थोड़े जागरूक हो रहे हैं, जैसा कि हालांकि सोशल मीडिया से पहले के वक्त की बात है, लेकिन राजीव दीक्षित जी का आपने जिक्र किया कि उनका आपके जीवन पर काफी प्रभाव रहा।
बिल्कुल सर।
शायद उन जैसे लोगों की वजह से ही कुछ आप चेंज महसूस करते हैं।
जैसा कि बात राजीव दीक्षित जी की चल रही थी, तो मैंने बताया कि चूंकि गुलामी के पश्चात हमारे मन मस्तिष्क की जो क्रिया करने की पद्धति है वो इस तरह बदल गई कि चूंकि राजीव दीक्षित जी विज्ञान के क्षेत्र से थे, आईआईटी कानपुर से एमटेक थे, और उसके बाद फ्रांस से भी उन्होंने किसी सेट, सैटेलाइट टेक्नोलॉजी में कुछ उनका बड़ा गहरा रिसर्च रहा है। तो इस ऐसी चीज़ों के कारण उनका मान सम्मान देश में हुआ। अभी अगर वो यही बातें, स्वदेशी की बातें कहते रहते, परंतु कोई उनके पास ये ओहदा न रहा होता कि भाई वो वैज्ञानिक है, आईआईटी पढ़े, देश में उनको कोई सुनने वाला नहीं रहता। ये बात उन्होंने स्वयं बताई थी बड़े पीड़ा के साथ कि इस देश में आपको सुनने के लिए लोग पहले आपका ओहदा देखते हैं कि आप, आप हैं कौन, आप कितनी अच्छी बात बोलिए उससे किसी को कोई लेना देना नहीं है।
बिल्कुल।
आप बॉलीवुड में हैं, क्रिकेटर हैं, आप पान पराग जैसी गंदी चीज़ों का ऐड करिए, शिखर मसाले का ऐड करिए, और आप जागरूक नागरिक कहला रहे हैं देश की। कितनी शर्म और लज्जा की बात है कि वो लोग गुटखे का प्रचार कर रहे हैं। गुटखे में सोना है, उसमें बताइए सोना चांदी बता रहे हैं कि उसमें भाई सोना चांदी है, बताइए, और हम उनको रोल मॉडल मान रहे हैं।
जी। जी।
तो इन सब चीज़ों को उखाड़ फेंकने की ज़रूरत है। ये मैं बिल्कुल दृढ़तापूर्वक कहता हूँ कि ये लोग देश के पतन में सबसे बड़ा रोल है कि आप खुलेआम मदिरा का प्रचार कर जाते हैं, आप खुलेआम अंडे का प्रचार करते हैं, संडे हो या मंडे रोज खाओ अंडे।
जी।
बताइए आप कितनी गंदी। आपको शाकाहार के विषय में बात चल रही थी, दिल्ली विश्वविद्यालय के एक वैज्ञानिक थे प्रोफेसर सैयद मोहम्मद इब्राहिम, उनका जो बैकग्राउंड रहा होगा वो कभी शाकाहार के पक्ष में नहीं रहना चाहिए था, लेकिन फिर भी जो उन्होंने कहा कि संसार में जो भूकंप आ रहे हैं इनके जो मूल में है, भूकंप जो ज़्यादा ही आने लगे कुछ, बाकी पृथ्वी का हिलना तो एक सामान्य अपना वो उसका रूटीन है, जो अधिक आ रहे हैं उसका बहुत बड़ा कारण जीव हिंसा। उन्होंने इस, इसको रिसर्च के माध्यम से प्रूव किया, मैंने इस, इस पे पढ़ाई की थी कि जब जीवों को काटा जाता है तो एक, एक अजीब तरीके की तरंग निकलती है जो पृथ्वी के केंद्र को उद्वेलित करती है। अरे भाई अभी अगर मुझे कोई, कोई अगर आदमी मुझे कोई अगर कांटा चुभा देगा तो मेरे अंदर से गुस्सा की, ईर्ष्या की, जलन की बिल्कुल पूरा जो मेरा माहौल है या ऑरा है बिल्कुल निगेटिव हो जाएगा बिल्कुल।
जी।
तो, तो जब सामूहिक रूप से हम दस दस हजार गैयों को सर नीचे करके और भोजन खिलाते समय कत्ल कर देते हैं, क्या उसका कुछ दुष्प्रभाव प्रकृति पे नहीं पड़ेगा?
जरूर पढ़ रहा हूँ।
तो इसलिए मेरा निवेदन ये रहा लोगों से कि भाई लोग शाकाहारी बने। ऐसे महापुरुषों का अब्दुल कलाम जी हों, प्रोफेसर सैयद मोहम्मद इब्राहिम जी हों, बड़े बड़े वैज्ञानिक रहे हों, लोग शाकाहार के रास्ते पे आगे बढ़ें। ये स्वास्थ्य के लिए, समृद्धि के लिए। राजीव दीक्षित जी ने तो ये तक प्रूव किया है कि एक, एक किलो मांस के लिए उसको कत्ल करते समय उस गाय को खिलाई जाने वाली मक्के में, फिर उसके बाद उसको लाके काटा गया, उस का, काटते समय फिर उसके बाद उसको डीप फ्रीजर में रखा गया, फिर उसके बाद उसको प्रसंस्कृत किया गया, फिर उसको जाके जो है लोगों के बीच रखा गया। उतने में अगर उतने खर्चे में उन्होंने प्रूव किया है कि जो धरती की आबादी लगभग लगभग अभी साढ़े सात अरब है, उन्होंने कहा था कि अगर शाकाहार के रास्ते पे लोग चलें तो पंद्रह अरब लोगों को पृथ्वी में भोजन खिलाने की क्षमता है। इतना संसाधन उपलब्ध है कि पंद्रह अरब लोग, दो पृथ्वी एक साथ भोजन कर सकती है, इतना मांसाहार से नुकसान है। दूसरा पॉइंट एक हो गया नशा मुक्ति, जो कि मेरे गुरु महाराज की बहुत प्रसिद्ध बात है। उन्होंने करोड़ों करोड़ लोगों को का नशा छुड़वाया। उन्होंने कहा कि भाई नशा नाश की जड़ है, तो नशे छोड़िए। तो लोग कितने ऐसे लोग रहते थे कि जो भाई हमेशा आदत पड़ी हुई है, उनका पारिवारिक माहौल ऐसा रहा है, या तो कई ऐसे कारण रहे कि जो लोग नशे का प्रयोग करते थे, लेकिन ईश्वर की ऐसी कृपा कि जब वो एक अच्छी संगति पाते हैं तो नशा का लोग उन्मूलन करके और नशा मुक्त जीवन जीते हैं। उसका उसके जीवन पे कितना लाभ है भाई। एक आदमी अगर नशा कर रहा है तो केवल उसके स्वास्थ्य का नुकसान नहीं है, चार सौ लाख करोड़ रुपए की औषधियां हम मंगा रहे हैं जो नशे से लीवर पे और इन पे असर पड़ रहा है, किडनी पे, और इतनी दवाइयाँ, इतना पैसा हमारा जा रहा है। पहले तो हमने बियर खरीदी बाहर से, ऐसे मतलब ऐसी वस्तुएं जिनका मुझे तो एक ये आसान नाम है तो नाम पता है, बाकी तो मैं नाम ही नहीं जानता हूँ इन चीज़ों का, मदिरा का। लेकिन आप पहले उसको खरीदे, विदेश से पैसा दिए, फिर पिए, आपको नुकसान हुआ, आप बड़ी बड़ी दवाइयाँ आप जो है फिर विदेश से दवाइयाँ खरीदिए, पहले उसको खरीदिए, फिर उसको ठीक करने के लिए जो नुकसान हुआ तब आप औषधियाँ खरीदिए, देश का पैसा आप बाहर भेजिए।
तो मतलब ये रहा कि शुद्ध शाकाहारी रहना है, नशों से दूर रहना, स्वदेशी। एक जो सिद्धांत जैसा अभी पूर्व में बात हो रही थी, स्वदेशी, स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग, अगर आप राष्ट्र का हित चाहते हैं तो स्वदेशी विचारधारा पे हमें चलना पड़ेगा। कैसे? जैसे आचार्य चाणक्य ने कहा था, क्योंकि वो एक ऐसे विलक्षण व्यक्ति हैं कि एक, एक गैया चराने वाले व्यक्ति को उस समय अखंड भारत का उन्होंने सम्राट बना दिया था, सबको पता होगा। उन्होंने कहा एक बहुत अपना अनुभव अर्थशास्त्र नामक अपनी पुस्तक में कि कलयुग में वो स्थिति है कि जिसकी आर्थिक स्थिति बढ़िया रहेगी उसी का झंडा पूरे विश्व में फहराएगा। तो अब हम क्या कर रहे हैं, हम कोल्ड ड्रिंक्स खरीद रहे हैं, पैसा अपना कहाँ भेजे? अमेरिका में कोक और पेप्सिको नाम की दो कंपनियां हैं, भाई एक भारतीय भी हैं, लेकिन ये कि नुकसान तो बराबर ही है, और उसके बाद वो नुकसान भी कर रही है, पैसा भी हम उनका विदेश भेज रहे हैं, और उन, और उनके स्थान पे, और हम भारत माता की जय भी कह रहे हैं, ये भी देखिए, जबकि सच बताऊं हमें भारत माता की जय बोलने का ही कोई अधिकार नहीं है।
जी।
अगर आप सच में भारत माता की जय बोलते तो भारत माता कोई भूमि का टुकड़ा नहीं है, भारत माता का बेटा है वो आदमी जो महाराष्ट्र में आत्महत्या कर रहा है किसान, आपने उसकी गन्ने का रस का प्रयोग क्यों नहीं किया? आपने नींबू पानी क्यों नहीं पिया? आपने भारतीयता के आधार पर बेल, बेल का रस क्यों नहीं पिया? आम का पना आपने क्यों नहीं पिया? आपने क्या पिया जिसका पूरा फायदा जी, जिसमें कि पूरा पानी है नब्बे प्रतिशत, एक परसेंट ठोस कार्बन डाइऑक्साइड है, और भी एक गैसें हैं जो कि हमें बाहर छोड़ना है, वो हम अंदर ले रहे हैं और अपने शरीर को नष्ट कर रहे हैं, और पैसा अपना बाहर भेज रहे हैं, भारत माता की जय भी बोल रहे हैं।
जी।
तो मेरा सभी लोगों से निवेदन है कि हर चीज का विकल्प भारत के पास है। कपड़ों की बात कर लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि आजकल कपड़े व्यक्ति की पहचान मान लिए गए हैं। कपड़े, मैंने, मैं अपने जीवन में, चूंकि मैंने पहले ही कहा भाई कुछ करिए तो उसके पहले उसको अपने जीवन में उतारिए। ये दोनों जो पैंट और शर्ट है, ये दोनों मेरा टाटा का एक आ, मॉल है, उसका नाम है जूडियो, तो मैं उसमें से हमेशा लेता हूँ।
जी।
तमाम ऐसे मोंटे कार्लो है, भारतीय है, लुई फिलिस, फिलिप लुइस वो भारतीय है, पीटर इंग्लैंड भारतीय है, पेंटालून्स भारतीय है। तो हम, हमें ये ध्यान देना है कुछ सामान लेते समय कि भाई भारतीय भी अच्छे अच्छे ब्रांड हैं, हमें उनका प्रयोग करना है। आपको कभी फोर व्हीलर लेना है, अरे भाई एमजी हेक्टर का ठीक है, थोड़ा सा लुक ज़्यादा अच्छा होगा, लेकिन फिर भी थोड़ा सा समझौता कर लीजिए, टाटा सफारी ले लीजिए, महिंद्रा की स्कॉर्पियो ले लीजिए, या अन्य बहुत गाड़ियां हैं ऐसी जिनको कि आप ले लीजिए।
बिल्कुल, किसी मामले में कम नहीं है।
क्यों भाई अपनी भारतीयता को आप आगे नहीं बढ़ाते हैं? टू व्हीलर लेना है, आप टीवीएस की ले लीजिए, बजाज की ले लीजिए गाड़ियां, आप इतनी, और ये देश के लिए इतना लाभदायक है कि जो वो कार्य हम ये कर रहे हैं तो जितना टैक्स का उसका सिस्टम है, वो जो लाभांश है वो भारत में रह जाएगा। मैं अपनी मोबाइल तक, मोबाइल मेरी लावा कंपनी की, सिम कार्ड तो हालांकि सिम कार्ड में तो आजकल भारतीय क्षेत्राधिकारी है, लेकिन जब पहले यूनिनॉर चलता था, जब पहले वोडाफोन चलता था, तब भी मैं हमेशा एयरटेल या जियो ही यूज किया हूँ। एयरटेल है मेरे पास, सिम कार्ड भारतीय, मोबाइल फ़ोन भारतीय, कपड़े भारतीय, जूता चप्पल भारतीय, प्रत्येक चीज को पहले जब आप किसी चीज को समाज में आके बताइए तो पहले वो काम खुद करिए। ऐसा नहीं कि किसी को जाके बता दीजिए कि चाय छोड़ दो, हमने अपने जीवन में कभी चाय नहीं पी, तभी हम लोगों को बता पा रहे हैं कि भाई चाय मत पीजिए, हमने कभी कोल्ड ड्रिंक्स जीवन में नहीं पिया, तभी लोगों को बता रहे हैं कि भैया कोल्ड ड्रिंक्स का आखिर मैं मैं कोल्ड ड्रिंक्स नहीं पी रहा हूं तो कौन सी कमी आ गई मेरे शरीर में, स्वस्थ हूं।
मगर बालेश जी, चाय और कॉफी?
जी, चाय के लिए तो देखिए, चाय के लिए भी राजीव दीक्षित जी ने पूरा शोध उस पर बताया है कि चाय कैसे भूख को मार देती है, भूख को। उसका एक ही कार्य है कि जब भूख लगने वाले हार्मोन शरीर में जागृत हो, उसी पे सीधे जाकर अटैक कर देती है। मतलब कि आपकी शरीर खाली है परंतु भूख का एहसास आपको नहीं हो रहा है। ये कार्य है उसका एक वो नुकसान। उसके अलावा जब आप सुबह सुबह, चूंकि देखिए चाय जो भी पीता होगा, करीब नब्बे प्रतिशत लोग चाय प्रातःकाल पीते हैं। कहा गया है कि प्रातःकाल उठो, प्रातःकाल योग करो, उस समय पढ़ो, उस समय खेलो, क्योंकि उस समय हमारी कोशिकाएं बिल्कुल आराम करके उठी हैं और सब कुछ ग्रहण करने के लिए तैयार हैं। उस समय आप उन, उस, उन कोशिकाओं को मीठी चीज दे रहे हैं, सीधे शुगर उनका जो है डायरेक्ट ऑब्जर्व हो जा, हो जा रहा है। ऐसे ही थोड़ी मधुमेह की बीमारी घर घर फैल गई है, क्योंकि हम बिना चाय के रह ही नहीं पा रहे हैं, बिना कॉफ़ी के रह ही नहीं पा रहे। अरे भाई, तुलसी पत्ते का सेवन क्यों नहीं कर रहे हैं? मैं क्षमा चाहता हूँ, मेरे गुरु जी का नाम है ये, हमारी संस्कृति में गुरु का नाम नहीं लेते, लेकिन चूंकि बहुत लोग समझ नहीं पाएंगे, तो ये, ये पत्ती हो गई, इसमें आपने थोड़ी सी लौंग डाल दी, थोड़ा सा इसमें अजवाइन डाल दी, थोड़ा गुड़ डाल दिया और काली मिर्च डाल दी, और इन चीज़ों को थोड़ा सा यूँ कूट के आपने उसका काढ़ा बना लेना है और उस काढ़े को आप पीजिए। आप इम्यूनिटी भी बेहतर रहेगी आपकी, स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, पाचन क्रिया भी अच्छी रहेगी, और जो भी इस समय वर्तमान में संक्रामक बीमारियां हैं उन बीमारियों से आप बचे रहेंगे। अभी आ, कुछ दिन पहले की बात है कि जो चिकनगुनिया फैला था, चिकनगुनिया जिसमें कि शरीर के सारे ज्वाइंट्स दर्द होने लगते हैं।
जी।
मेरे ऐसे तमाम साथी थे जिनको दो दो हफ्ते, दस बीस दिन, पच्चीस दिन, किसी कुछ लोगों को तो पिछले बार से अभी तक दर्द हो रहा है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, मेरा निजी नितांत मेरा अनुभव है, दो दिन में मैंने अपने उसको ठीक कर लिया था और एक भी रुपए की बाहर की दवाई नहीं खाई। इन्हीं काढ़े को अच्छे तरीके से पीना। आपने काढ़ा बनाया, काढ़े की पूरी भाप आपको ले लेनी है नाक के माध्यम से, बहुत विषाणु मरते हैं। पहले आपने उसकी भाप ले ली, भाप लेने के बाद आप उसको पी रहे हैं गुनगुना गुनगुना। पीने के बाद आप दो तीन मोटे मोटे कंबल ओढ़ के लेट जाइए, पसीना निकलता रहे, बाद में उस पसीने को तौलिया से पोंछते जाइए। बस धीरे धीरे पसीने के माध्यम से विकार निकलते हैं। इसीलिए हमारी संस्कृति में कहा गया है कि जल अधिक पियो, जल अधिक पियो, क्योंकि कोई सामान्य तौर पे कोई बताएगा नहीं जल्दी कि जल का नुकसान क्या है पानी का। भाई जब बहुत ज़्यादा हो जाएगा, हद से ज़्यादा, तो एक अलग बात है, अन्यथा पानी ज़्यादा पीजिए ना पथरी बनने की संभावना होगी, मूत्र के माध्यम से अनेक विकार निकलते रहेंगे, और उसी समय गर्मी में आपको पसीना बढ़िया निकलेगा। पा अगर पसीना आपको निकालना है तो पानी आपको अच्छा पीना चाहिए। और हमारी आयुर्वेद में कहा गया कि पसीने से सैकड़ों बीमारियां बाहर होती हैं।
जी।
तो इसलिए हमें प्रत्येक क्षेत्र में भारतीयता को अपनाना है। हमारा जो भारतीय जो परिवेश रहा है अत्यंत महात्मा महान पुरुषों का रहा है। मैंने भी कुछ ही नाम बताए थे, गणित के क्षेत्र में, आयुर्वेद के क्षेत्र में, और इसके अलावा खेल के क्षेत्र में।
एक नाम अगर आप उसमें और ऐड कर दे, जो मुझे लगता है स्पिरिचुअलिटी पर बातचीत अधूरी है, अगर हम विवेकानंद जी का नाम अगर हम ना लें तो उनके जो दो मिनट भारतीय इतिहास को दर्ज है, उस पर आप कुछ शेयर करिए अपने व्यूज।
जी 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 बहुत बहुत आप बिल्कुल सही, बिल्कुल। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात आपने कही। देखिए, भारतीयता का क्या प्रमाण उन्होंने वहां पे दिया था। आजकल तो लोगों को ये चीज़, बच्चों की चीज़ पढ़ाया नहीं जा रहा है। बच्चों को देखना चाहिए कितनी कठिन परिस्थिति उनके सामने पैदा हुई और कितना उनको अपमानित करने के लिए बोला गया कि भाई सबसे बाद आप बोलिए, गुलाम देश से आए हैं और आप जो है सबसे बाद में लास्ट अंतिम टाइम आपको दो मिनट का दिया जा रहा है।
जी।
और उसके बाद जब जाके उन्होंने कहा, हाँ, विश्व धर्म संसद में, तो जब उन्होंने कहा कि अ, मेरे प्यारे अमेरिकी बहनों और भाइयों, तो बताते हैं कि जितना उनको समय मिला था उससे ज्यादा समय तक तो केवल क्लैपिंग होती रही।
विश्व हिंदू धर्म संसद में, जी। जी। जी।
जो उनको समय दिया गया था उससे ज्यादा तो लोगों की तालियां ही बजती रही, लोगों के मना करने पे भी तालियां बंद नहीं हुई। क्यों? दो कारण था। एक तो बहनों शब्द को पहले बोलना जो है शायद उन लोगों के यहाँ लोगों ने सुना नहीं रहा होगा, और दूसरा कि मतलब वो लेडीज एंड जेंटलमैन से भाई शुरू करते होंगे अपना, लेकिन जब उन्होंने सीधे एक एक नर और मादा का विचार एक अलग विचार है, लेकिन बहन और भाई कह के अगर आप किसी को संबोधित कर रहे हैं कितना उसको अच्छा लगेगा।
जी।
तो इस बात का इतना बड़ा प्रभाव रहा कि ये कहते हैं कि उसके बाद उनसे भाई लोग प्रभावित हो गए, मीडिया भी बड़ी प्रभावित हो गई कि भाई उसके बाद लोग कहा गया कि नहीं इनका टाइम रोकना नहीं, अभी इनको बोलने दीजिए, दो तीन मिनट तो तालियां ही बजती रहेंगी। उसके बाद वो बोलने लगे, बहुत अच्छी अच्छी उन्होंने बातें कही। तो बाद में उनसे एक टिप्पणी ली गई कि भाई आइए जरा बताइए, इधर पुस्तकें सारे संसार की धर्म पुस्तकें रखी हुई हैं, जरा आप बताइए इसमें सबसे ऊपर भाई आप चूंकि अंग्रेजियत है, संसार में अंग्रेजों का आधिपत्य था, बताते हैं कि सूरज जिधर से निकलता था जिधर डूबता था हर तरफ अंग्रेजों का वर्चस्व था।
जी।
तो भाई सबसे पहले बाइबल रखी हुई है, अन्य धर्म ग्रंथों की पुस्तकें रखी हुई हैं। कोई हमें हमें तो हम तो भाई सर्वधर्म समभाव, हमारी संस्कृति तो मानवता को आत्मसात करने वाली है, लेकिन चूंकि उनका पूछने का लक्ष्य ही यही था कि आपकी गीता नीचे रखी है, क्या इस पर आप टिप्पणी करेंगे? तो कभी कभार हो जाता है कि प्रति उत्तर करना आवश्यक हो जाता है, कभी कभार ऐसी परिस्थितियां बन जाती हैं कि उत्तर देना आवश्यक हो जाता है। तो उन्होंने कहा देखिए ऐसा है कि भाई कई पुस्तकें रखी हैं, सबका आदर करता हूँ, सबके धार्मिक पुरुषों का आदर करता हूँ, परंतु ये जैसे आप लोगों ने एक जैसे माचिस की डिब्बी नहीं होती, माचिस की डिब्बी के बच्चे ऐसे छोटा सा घर बना लेते हैं, पर अगर आप एक को ऐसे मार दीजिए, हटा दिया तो महल पूरा पूरी इमारत तो गिर जाएगी।
जी। सबसे नीचे वाली को अगर आपने हटा दिया तो पूरी इमारत गिर जाती है। जी।
तो उन्होंने कहा भैया देखिए ऐसा है कि सभी का सम्मान है, सभी का महत्व है, परंतु जिसको आपने नीचे रखा है वो उचित जगह पे रखा है, बहुत अच्छी जगह पे आपने रखा है, क्योंकि अगर उसको हटा दिया गया <laughs> तो ये सारा संसार जो है वो ताश के पत्तों की तरह ढह जाएगा।
कितनी गहरी बात है ये।
तो बहुत ही अच्छी बात है कि भारतीय संस्कृति में सब कुछ है, यहाँ कोई एक किताब नहीं, कोई एक प्रतीक पुरुष नहीं, भाई किसी की इच्छा राम जी को मान रहा है, किसी की इच्छा कृष्ण, कितना बड़ा लोकतांत्रिकरण है यहाँ पे कि कोई हनुमान जी को अपना मतलब आराध्य मान रहा है।
जी। जी।
आपके लिए दर्जनों टाइप के मतलब जो है आपको जो है पुस्तकें मिल जाएंगी, दर्जनों टाइप के आपको महापुरुष मिल जाएंगे। आप, आप अपनी चिंतन को दर्शाने के लिए, अपनी बुद्धि विवेक को आप लोगों के बीच भेजने के लिए स्वतंत्र हैं।
जी।
यहाँ ये नहीं है कि अगर आपने इस सिद्धांत के खिलाफ बोल दिया तो आपका कत्ल हो जाना चाहिए, ये नहीं है।
जी। जी आ, ये बातचीत करने के लिए हम स्वतंत्र हैं।
जी, उदाहरण देता हूं, चारवाक दर्शन ऐसा रहा। चारवाक जी, उन्होंने कहा कि भाई कर्ज लेके, देखिए हमारे देश में कहा गया है कि भाई मेहनत ईमानदारी भोजन जियो, लेकिन एक ऐसे भी व्यक्ति आए, उन्होंने कहा देखो ऐसा है कि जीवन मौज से जीना चाहिए, कर्ज लो और घी पियो, जीवन का क्या भरोसा। ऐसे लोगों को भी सम्मानित करके उनको ऋषि मुनियों की श्रेणी दे दी गई।
जी।
किसी ने जो है कामशास्त्र लिख दिया, जिस पर अभी आपने बात किया था, भारतीयता के देखा जाए तो थोड़ा अनुकूल नहीं था, लेकिन चूंकि वो स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है, उनको भी ऋषि मुनि का दर्जा दे दिया गया, वात्स्यायन जी को।
जी।
तो हमारी संस्कृति में प्रत्येक व्यक्ति का, उसके चिंतन का, उसकी सोच समझ का, आप मानवता को क्या दे सकते हैं, आपका आदर है पूरी तरह से। यहां एक लाइन नहीं है कि अगर उस लाइन से इधर उधर होए तो गर्दन काट दी जाएगी, ये सिद्धांत नहीं यहाँ पे।
जी जी जी। बालाजी, ये कॉन्वर्सेशन में आपसे बातचीत के अंदर मन प्रफुल्लित हो रहा है और बड़ा ही गौरवान्वित मैं महसूस कर रहा हूँ अपने देश के प्रति, यहाँ जन्म लेने के प्रति।
धन्यवाद आप जी।
मैं आ, मन तो ये कर रहा है कि बातचीत चलती रहे चलती रहे, खत्म ना हो, लेकिन समय सीमा का ध्यान रखते हुए मैं आ, इस बातचीत को खत्म करने से पहले दो बातें आपसे पूछना चाहूंगा।
<laughs> बिल्कुल, मुझे भी। जी।
पहली ये कि आप, भारत का इतिहास तो शानदार है, आप भविष्य कैसा देखते हैं?
जी।
और दूसरा, आप भारत के नागरिकों को कोई मैसेज देना चाहते हैं कि आप उनसे क्या आ, जी, वो मैं जरूर जानना चाहूंगा।
जी, बहुत जी, जी, जी। उम्मीद करते हैं। बहुत अच्छी बात है। एक तो ये रहा कि भविष्य भारत का बहुत शानदार है। उदाहरण आपको स्वामी विवेकानंद का ही बता देता हूँ। उन्होंने कहा था भाई, वो हालांकि उनकी दूरदृष्टि से, दूरदृष्टि उसका मैं आपको कोई प्रूफ नहीं दे सकता हूँ, हालांकि फिर हम बातचीत के माध्यम से उसको पकड़ेंगे। उन्होंने कहा था कि मैं देख रहा हूँ, स्वामी विवेकानंद कह रहे हैं कि मैं देख रहा हूँ, थोड़े दिनों के बाद भारतीय संस्कृति की पताका पूरे संसार में लहरा रही, मुझको स्पष्ट दिखाई दे रहा है। स्वामी विवेकानंद के शब्द हैं। उन्होंने कहा कुछ दिनों के बाद, पहले तो बड़ा खतरनाक समय आएगा, देख लीजिए अभी इस समय तो त्राही त्राही भारत के सामने कितनी समस्याएं हैं।
जी।
चाइना भारत को पाँच सौ बासठ भागों में तोड़ना चाहता है, अमेरिका भारत का स्थायी मित्र नहीं, हमेशा पाकिस्तान के माध्यम से परेशान करना।
जी। जी।
और यहाँ तक कि आपको बताऊं कि भविष्य में ही एक बड़ी अच्छी बात बता दूं, हमारे एक सी डी एस थे, chief of defence staff general Bipin Rawat साहब, जिनका दुखद देहांत हो गया था कुछ दिन पहले। उन्होंने एक बात कही थी कि भारत अब लड़ाई होगी, अब अगर भविष्य में लड़ाइयाँ हुई तो भारत दो मोर्चे पर नहीं लड़ेगा। पहले बोला जाता था दो मोर्चा, पहले एक मोर्चा था केवल पाकिस्तान, बाद में एक और मोर्चा जुड़ा चीन।
जी।
अब उन्होंने एक बात कही कि अगर भविष्य में भारत के सामने समस्याएं आई तो ढाई मोर्चे पे भारत को लड़ना पड़ेगा। देखिए एक पाकिस्तान हो गया, एक चीन हो गया, अब वो आधा मोर्चा कौन सा है? उन्होंने केवल इशारा किया है क्योंकि वो जिस पद पे थे वो कह नहीं सकते थे। वास्तव में उन्होंने कहा कि आधे जो आधा आधा जो मोर्चा है वो भारत के अंदर बैठे लोग हैं।
हम्म।
भारत को बर्बाद करने के लिए भारत के हारने पर प्रसन्न होने वाले लोग बहुतायत में भारत में आपको मिल जाएंगे।
जी।
भारत की पराजय किसी भी स्तर पे हो, किसी खेल में हो, किसी विचारधारा के स्तर पे हो, किसी चिंतन के स्तर पे हो, दर्शन के स्तर पे हो, धर्म के स्तर पे, भारत की पराजय कुछ लोगों को बड़ा प्रफुल्लित करती है।
जी।
और ऐसे लोग भारत में बहुत पाए जाते हैं।
जी।
भारत के खिलाफ यहाँ के वामपंथी इतिहासकारों ने भारत के खिलाफ जो जो जहर उगले हैं, इसका कभी अगर अध्ययन किया जाए तो हमें पता चलेगा। जैसे एक छोटा सा से दृष्टांत साझा करूंगा।
कि जैसे सिकंदर का नाम आता है विश्व विजेता के रूप में कि भाई विश्व विजेता थे, और उसके बाद कहा जाता है कि वो यहाँ से आए और यहाँ से बिना लड़े वो वापस चले गए।
जी।
मैं आपसे एक बात पूछता हूँ, अगर आपको क्रिकेट का, क्योंकि बचपन में हमारा ही, जैसे मैंने कहा कि समाज को जैसे नुकसान किया वैसे क्रिकेट ने हमारा भी नुकसान किया।
जी।
जैसे अगर ऑस्ट्रेलिया टीम है, अगर उसने सत्ताईस अट्ठाईस मैच लगातार जीत लिए तो क्या उसका मनोबल और बढ़ जाता है, एकदम वो एग्रेसिव होकर किसी पे ये करती है अटैक, या तो फिर वो थक जाती है? ऐसा क्या होता है? वो हमें थकने का कोई प्रश्न नहीं है, वो उल्टा और जोश से नहीं भाई सत्ताईस मैचों से हम अजेय हैं, कोई हमको हरा नहीं सकता है।
थकने का तो प्रश्न ही नहीं।
एक बहाना बना दिया गया कि नहीं भाई थक गए थे लोग, दुखी हो गए थे, यहीं आके थकना था और उसके बाद चले गए।
<laughs>
पुराने उन सिक्कों का कोई मूल्य नहीं रखा गया जिन सिक्कों पर कि उस किसी एक राजा को घसीटते हुए भारतीय राजा की फोटो है, उसका कोई महत्व नहीं रखा गया। अरे भाई सिक्के बने थे तो किसी कारण से बने रहे होंगे।
जी, शायद पोरस, पोरस की हम बात कर रहे हैं।
चंद जी जी पोरस की चंद्रगुप्त के साथ अगर हेलन का विवाह हो रहा है तो सबको पता है, इतना तो सबको पता है, चाहे वो अधिक शिक्षित हो या कम, कि बेटियों का विवाह उस समय वही लोग करते थे जो हार जाते थे।
जी। जी।
आखिर चंद्रगुप्त के साथ हेलन की शादी क्यों हुई थी?
हम्म।
बड़ी बुरी तरीके से उन्होंने हराया रहा होगा, लेकिन नहीं, आज किसी तरीके से सिकंदर को बचाना है, सिकंदर को भारत से हारा हुआ ना दिखाया जाए, ये लोगों की बड़ी महत्वाकांक्षा रही है।
हम्म।
यहां ऐसा माहौल बनाया जाए कि भाई दो दो महान पुरुष, अगर दो व्यक्तियों में टकराव है, दो विचारधाराओं में टकराव है, तो उसमें दोनों को महान कहने का साहस किया गया। भाई राणा प्रताप के बारे में कुछ नहीं बोला गया, उनको तो आम आदमी कोई भी कह देगा कि महान है भाई, वो हमारे आदर्श हैं, हमारे लिए वो देवतुल्य हैं, हम तो उनको कहेंगे कि वो महान पुरुष हैं, लेकिन यहाँ अकबर द ग्रेट कह दिया गया।
हम्म।
तो कितनी बड़ी विडंबना रही। तो आपने जो कहा कि भविष्य क्या है, भारत का भविष्य बड़ा शानदार है। अब इन कमियों पर धीरे धीरे ही सही यथासंभव कुछ स्तर पे वामपंथी विचारधारा का प्रभाव थोड़ा सा कम हो रहा है, थोड़ा सा, बहुत अधिक नहीं, लेकिन थोड़ा सा कम करने का प्रयास किया जा रहा है धीरे धीरे। जैसे आपको एक उदाहरण देता हूँ, पतंजलि गुरुकुल, हजारों हजार बच्चे जो कि संस्कृत में भी दक्ष हैं, इंग्लिश में भी, मतलब वो ऐसा इंग्लिश बोलेंगे कि एकदम अंग्रेज से बढ़ के बोलेंगे, कंप्यूटर ऐसा चलाएंगे बिल्कुल ऐसा लगेगा कि इसके बिल्कुल रिसर्चर हैं, पूरी तरह से ए टू जेड सारी विधाओं में आगे हैं। ऐसे बच्चे जब आगे आएंगे तो निश्चित रूप से देश का बड़ा कल्याण होगा। न केवल मैं पतंजलि की बात कर रहा हूं, जहां जहां भी गुरुकुल, हमारी उन्नति का मूल कारण क्या था? गुरुकुल।
जी।
गुरुकुल में जैसा हमने एक बात कही थी, वो बात छूट गई थी। चाइना की खासियत क्या है, अभी कई गेम्स हुए हैं, हमसे बहुत आगे रहा। क्यों? क्योंकि हमारे पास कोई इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसा विकसित नहीं किया गया है कि हम बच्चे की मूल उसके गुणों को पकड़ के और उसको आगे बढ़ाएं कि नहीं भाई तुम क्रिकेट बढ़िया खेलोगे, तुम हॉकी अच्छा खेलोगे, तुम कुश्ती अच्छा खेलोगे, तुम टेबल टेनिस अच्छा खेलोगे, तुम इसी में आगे बढ़ो, बाकी साथ साथ हल्की फुल्की पढ़ाई करते रहो। ये हमने कोई ऐसा ढांचा विकसित नहीं किया। कई देशों ने ऐसा किया है। यही कारण है कि हमारे से जनसंख्या कम होने के बावजूद भी पदकों की संख्या हमसे कम से कम दस गुना उनकी रहती है। कितनी शर्म की बात है।
जी।
एक बात। दूसरी बात ये रही कि हमने कभी उनके उस गुण को केवल और केवल निजी लाभ के लिए तो बोल दिया कि भाई ठीक है आप इसको खेलिए, आप ये करिए, वो देश के लिए कैसे प्रयोग हो सकता है ये हमने कभी देखने का प्रयास नहीं किया। लेकिन अब स्थितियां बदल रही हैं धीरे धीरे। जब राजीव दीक्षित जी जैसे महापुरुषों का, मेरे गुरु जी जो कि जिन्होंने शाकाहार नशा मुक्ति का पूरे जीवन मतलब एक देश में बहुत बड़ा एक नैरेटिव सेट किया इसका, तो राजीव दीक्षित जी ने स्वदेशी का जो सिद्धांत लोगों के बीच रखा कि इस आधार पर चल के आप कितना आगे जा सकते हैं, पूरे प्रमाण की भारत कितना आगे था हर तरीके से, एक क्षेत्र में नहीं सारे क्षेत्रों में इतना आगे था। तो निश्चित रूप से जिस कारण से आगे थे, अगर उन्हीं कारणों का प्रयोग अगर हम अब करेंगे तो भविष्य निश्चित रूप से सुनहरा होगा।
जी बालेश जी, तो आशा करते हैं कि भारत फिर से सोने की चिड़िया कहलाए और उसका पताका पूरे विश्व में लहराए, मगर इसके लिए शायद देश के नागरिकों को और जागरूक होकर के स्वदेशी को अपनाना होगा।
बिल्कुल कहलाएगा। जी जी बिल्कुल।
तो आपका कोई मैसेज अगर हमारे नागरिकों और लिसनर्स के लिए, व्यूअर्स के लिए है तो प्लीज जरूर दीजिए।
जी हाँ बिल्कुल। अभी मैंने कुछ देर पहले भी बात कही थी सबसे कि अपना जीवन ऐसा बनाइए कि आप स्वस्थ रहें। संसार में गोस्वामी जी महाराज कहते हैं कि गोस्वामी धन धाम शरीर से, अगर शरीर स्वस्थ है तो ही फिर आप अपने लिए, समाज के लिए, घर के लिए, माता पिता के लिए, राष्ट्र के लिए कुछ कर सकते हैं। सबसे पहली बात शरीर स्वस्थ रखिए, उसमें दो कारण प्रमुख हैं, शाकाहारी रहिए, नशों से दूर रहिए। दूसरे नंबर पे स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग पूरी तरह से करिए। हालांकि पूरी तरह से भी संभव नहीं, मैंने कहा था कुछ देर पहले विकासशील देश से चीजें आ रही हैं, जिन चीजों की उपलब्धता भारत में हो, आजकल गूगल हर चीज के लिए अगर गूगल किया जा सकता है तो ये गूगल हम इस चीज के लिए जरूर करें कि ये चीज मैं जो ले रहा हूं इसका फायदा मेरे देश को होगा कि नहीं। ऐसा कोई कार्य ना करें। अब उदाहरण चीन के लिए दे देता हूं, अगर हम चाइनीज वस्तुओं का प्रयोग कर रहे हैं अधिक से अधिक, हमारे देश का भविष्य खतरे में पड़ जाएगा। चाइना की पॉलिसी है हमसे ही धनार्जन करके और उस धन का प्रयोग सीमा पे हमारे ही देश के विरुद्ध करता है, हमें तोड़ने की मंशा रखता है, जल रहा है कि भारत की उन्नति ना होने पाए, जबकि भारत ने हमेशा सबको सहिष्णुता की भावना से जो है आगे रखा है कि भाई जीवन में सबको सहिष्णुता की निगाह से देखना है, सह अस्तित्व की भावना से भारत की नहीं, हम भी चले तुम भी चलो।
जी।
लेकिन नहीं, कुछ ऐसे देश है जो विस्तारवाद की भावना से ग्रसित हैं, अगर हम उनका सामान प्रयोग कर रहे हैं तो निश्चित रूप से देश के लिए शुभ नहीं है। बस एक तो मैंने स्वास्थ्य के लिए बात बोल दी, अपना स्वास्थ्य अच्छा रखें। दूसरा वैचारिक रूप से और आर्थिक रूप से ये जरूर ध्यान दीजिए कि कोई भी विचारधारा या कोई भी सामान जो भारत को लाभ पहुंचा सके उसी को बढ़ावा दीजिए।
जी।
बस यही निवेदन है मेरा।
हालांकि आपने कहा बस, लेकिन इन शब्दों में बहुत ताकत है <laughs> और अगर कोई इन्हें फॉलो करे तो I am sure उसके व्यक्तिगत जीवन का ही नहीं बल्कि समाज और देश का भी काफी कल्याण हो सकता है।
जी बहुत कल्याण होगा,
बालेश जी, आपसे बातचीत करके बहुत ही मजा आया।
बहुत धन्यवाद, बहुत
थैंक यू वेरी मच कि आज आपने समय निकाला और समय निकाल के अपने विचार शेयर किए।
बिल्कुल बिल्कुल, आपको भी बहुत धन्यवाद कि आपने समय दिया और हमारी हमारी विचारधारा अन्य लोगों तक अगर पहुंच सके, अगर कुछ लोग भी जागरूक हो गए तो ये प्रयास आपकी, आपका प्रयास मैं साधुवाद कहूँगा और मेरा प्रयास भी धन्य हो जाएगा वो।
जी, थैंक यू वेरी मच. जी जी जरूर, thank you very much friends.
<laughs> धन्यवाद।
ये थे बालेश स्वदेशी, स्वदेशी। और इन्होंने अपने मैसेज में, अ, पॉडकास्ट के एंड में ये बात बिल्कुल क्लियर कर दी है कि ये, ये चाहते हैं कि हम स्वस्थ रहें और हम स्वदेशी को अपनाएं। अगर हम चाहते हैं कि भारत को उसका खोया हुआ गौरव वापस मिले तो उसका उत्तरदायित्व, उसका जो, अ, जो एक वो है वो हमारे ही कंधों पर है। तो ये हमें इंश्योर करना पड़ेगा कि हम भारत को दोबारा सोने की चिड़िया बनाने में अपना कंट्रीब्यूशन दें। और उसमें हम क्या कर सकते हैं, हम खुद स्वस्थ रह सकते हैं, तभी हम समाज के लिए एक एसेट बन सकते हैं। दूसरी बात, हम स्वदेशी को अपनाएं। तीसरी बात, हम वो जो नैतिक शिक्षा जो हम पढ़ा करते थे, अगर हमारे स्कूल के करिकुलम में नहीं है तो हम अपनी नैतिक शिक्षा जो हम तो जानते हैं, लेकिन किताबें आज भी मौजूद हैं, शायद स्कूल के करिकुलम में ना हो, उन किताबों को हम आज ला करके अपने बच्चों के साथ शेयर करें। और हमारे जो महापुरुष रहे हैं, गुरु गोविंद सिंह जी रहे, स्वामी विवेकानंद रहे, अ, शिवाजी महाराज रहे, महाराणा प्रताप रहे और चाणक्य जैसे लोग रहे, और भी बहुत सारे ऐसे महापुरुष रहे जो शायद आज के बच्चों को उनके नाम भी नहीं पता है। तो मैं ये चाहूँ, मैं ये, अ, जैसा बालाजी ने कहा कि ये बहुत ज़रूरी है कि हम वो नैतिक शिक्षा अपने बच्चों को ज़रूर दें, उनको इस बात के लिए अवगत कराएं कि जिस देश में वो जन्मे हैं ये देश एक महान देश है और इसे फिर से महान बनाने के लिए ग्लोबल स्टेज पर हमें ही काम करना है। आशा करता हूं कि ये बातचीत, इस बातचीत ने आपको बहुत ही गौरव से भर दिया होगा, एक, एक इंस्पिरेशन से भर दिया होगा। You must be feeling proud right now that you are an Indian. I am feeling proud and I am looking forward to see you again in yet another episode, in yet another podcast in the CA Nitin Soni podcast series. Thank you very much for tuning in. Take care.